पेपर होगा उसमें कैसे 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किस लेवल के 75 क्वेश्चन होंगे साथियों, आज की इस क्लास में हम लोग देखेंगे। यानी कि जैसे साथियों सबसे पहले 20 प्रश्न हम लोग लेंगे जैसे आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, 20 प्रश्न हूबहू वही क्वेश्चन। उसके बाद साथियों 10 प्रश्न हम लोग देखेंगे करंट अफेयर के, फिर 25 क्वेश्चन देखेंगे रीजनिंग के और 20 क्वेश्चन देखेंगे Math के। यानी कि जैसा साथियों पेपर आएगा वैसा ही पेपर साथियों यहां पर तैयार किया गया है आप सभी के लिए। और ये परीक्षा साथियों RRB ALP की कब होने वाली है? जून में साथियों परीक्षा आपकी शुरू है। तो अगर आप परीक्षा को पास करना चाहते हैं, बहुत आसानी से क्रैक करना चाहते हैं, तो इन 75 सवालों के जवाब आपके मनोमस्तिष्क में स्टोर होना चाहिए। तो क्लास आपकी शुरू हो चुकी है और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि किस वैज्ञानिक ने हाइड्रोजन की खोज की थी। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, हेनरी कैवेंडिश ने साथियों हाइड्रोजन की खोज की थी। आंसर आपका जाएगा सी के साथ। उसके बाद देखिए मनुष्य का रक्त का जो लाल रंग होता है साथियों ये किसकी वजह से होता है, ये क्यों होता है? तो ये तो साथियों हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। आप लोग ध्यान रखिएगा मनुष्य का लाल रंग किसकी वजह से होता है? हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। मनुष्य के शरीर में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है? तो कौन सा तत्व पाया जाता है साथियों? ऑक्सीजन पाया जाता है, इसलिए आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? अगर आपकी परीक्षा में यह प्रश्न पूछ लिया जाए कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की साथियों, तो जे जे थॉम्सन के द्वारा ही इलेक्ट्रॉन की खोज की गई। आंसर आपका डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों हास्य गैस किसे कहा जाता है, यानी कि लाफिंग गैस साथियों किसे कहा जाता है? तो आपको मालूम होना चाहिए नाइट्रस ऑक्साइड एक ऐसी गैस है साथियों जो वातावरण में जैसे ही आती है तो इंसानों को हंसी आने लगती है। तो नाइट्रस गैस को अगर बात करें को ही क्या कहा जाता है? हास्य गैस कहा जाता है। आंसर आपका सी के साथ। चलिए उसके बाद देखिए रक्त संचार की प्रणाली का पता सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने लगाया था? तो किस वैज्ञानिक ने लगाया था साथियों? विलियम हार्वे ने लगाया था। आंसर आपका जाएगा ए के साथ भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए मानव शरीर का कौन सा अंग पित्त को उत्पन्न करता है, आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग। देखिए साथियों अब अगर बात करें ना, आपकी टेक्नीशियन की वैकेंसी भी बहुत जल्द आ गई है, क्योंकि ऑफिशियल नोटिस आया है और उसमें टेक्नीशियन की 9000 वैकेंसी आई है। तो साथियों अगर बात करें आपको या तो एलपी बनना है या आपको टेक्नीशियन बनना है, या टोटल मिला के साथियों 14,500 के आसपास आपकी वैकेंसी है। और अगर आप चाहते हैं साथियों इसका सब कुछ क्लियर है, आपकी ज्वाइनिंग भी 2024 में ही हो जाएगी। तो ये एक ऐसी जॉब है, इसकी तैयारी अगर आप कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि सिलेक्शन पाना, तो 2024 में ही साथियों आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, आपकी जॉब लग जाएगी। बस पेपर को बहुत शानदार तरीके से आपको क्रैक करना होगा। और मेरा मानना है साथियों अगर इस एग्जाम को आप क्वालिफाई करना चाहते हो बहुत अच्छे मार्क्स के साथ, तो एग्जाम तक जो कुछ भी पढ़ाया जाए आपको साथियों, अगर वो आप पढ़ लेते हैं, सभी क्वेश्चंस आपके मनोमस्तिष्क में स्टोर हो जाते हैं, तो एग्जाम को क्रैक करना बहुत मुश्किल बात नहीं है, बहुत आसान आपके लिए पेपर को पास करना हो जाएगा, ठीक है ना। तो चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए और इस वीडियो को साथियों एक बार लाइक भी अवश्य कर लीजिएगा। चलिए मानव शरीर का कौन सा अंग पित्त को उत्पन्न करता है? तो यकृत साथियों आपको ध्यान रखना है, ये यकृत जो है ना ये पित्त को उत्पन्न करता है। आंसर आपका डी के साथ जाएगा। अगर बात करें अगले नंबर के प्रश्न की साथियों, तो यहां पर एक्सरे लिखा हुआ ये गलत टाइप हो गया। तो एक्सरे का आविष्कार साथियों किसके द्वारा किया गया था? रॉन्टजन के द्वारा किया गया था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका बी के साथ। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि शुद्ध जल का पीएच मान साथियों कितना होता है, तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है साथियों? सात होता है। आंसर आपका सी के साथ जाएगा। रक्त दाब की अगर बात करें यानी कि ब्लड प्रेशर की अगर बात करें, तो जो ब्लड प्रेशर को चेक किया जाता है साथियों किस यंत्र के द्वारा चेक किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है? उसको इस स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है साथियों? स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। तो आंसर यहां पर जिनका ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप आपसे पूछा जा रहा है कौन सा है? तो अगर बात करें साथियों हीरा जो है ना, यही तो कार्बन का सबसे ज्यादा शुद्ध रूप है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। मनुष्य के शरीर में सबसे कठोर तत्व साथियों कौन सा होता है बताइए? तो जो इनेमल होता है ना साथियों जबड़े में, तो ये आपका सबसे कठोर तत्व कहलाता है पूरी बॉडी में। आंसर आपका जाना चाहिए ऑप्शन नंबर ए के साथ। पृथ्वी से अगर हम चंद्रमा को देखते हैं तो चंद्रमा का हमें कितना प्रतिशत भाग दिखाई देता है? साठ प्रतिशत, पचपन प्रतिशत, सौ प्रतिशत या साथियों उनसठ प्रतिशत। तो आप लोग ध्यान रखेंगे उनसठ प्रतिशत साथियों भाग दिखाई देता है जब पृथ्वी से चंद्रमा को देखा जाता है। मनुष्य के रक्त के जो आरबीसी होता है ना साथियों, इसका जीवन काल आपसे एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो एक सौ बीस दिन साथियों इसका जीवन काल होता है आरबीसी का। तो आंसर यहां पर जिनका भी ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए ध्वनि की तीव्रता का मात्रक क्या होता है बताइए। तो ध्वनि की तीव्रता की मात्रक की अगर बात करें, आपने अगर जवाब दिया है साथियों इसका सी यानी कि डेसिबल, तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए तो साथियों इस पूरे मॉडल पेपर को आप लगाइएगा और देखिएगा कि कितनी तैयारी आपकी हो चुकी है। Math को देखिएगा, रीजनिंग को देखिएगा, और पूरे Math के साथियों एकदम टॉप लेवल के 20 क्वेश्चंस लाया हूं और पूरी रीजनिंग के साथियों 25 टॉप लेवल के क्वेश्चंस लाया हूं, और बहुत आसान तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, एकदम सरल भाषा में Math और रीजनिंग को कंप्लीट खत्म कर देंगे साथियों आज की इस क्लास में। चलिए प्रोटॉन की अगर बात करते हैं जब हम साथियों, तो प्रोटॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। आंसर आपका जाएगा सी के साथ। न्यूट्रॉन की खोज, देखिए प्रोटॉन की आपको याद रखना है खोज किसने की, तो मैंने आपको बताया रदरफोर्ड ने की। अगर न्यूट्रॉन की आपसे खोज पूछ ली जाए किसके द्वारा की गई, तो जेम्स चैडविक के द्वारा साथियों न्यूट्रॉन की खोज की गई, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ भी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है बताइए। तो आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है कोशिका की साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे लाइसोसोम को कहा जाता है। क्या लाइसोसोम भी कहीं पर लिखा होता है, लाइसोजोम भी कहीं पर लिखा होता है, तो दोनों ही बातें आप लोग ध्यान रखेंगे।
विटामिन बी का रासायनिक नाम साथियों क्या है, ये आपसे यहां पर पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग ध्यान रखेंगे विटामिन बी की जब हम रासायनिक नाम की बात करते हैं, केमिकल नेम की बात करते हैं, तो थायमिन होता है साथियों विटामिन बी का रासायनिक नाम। अब उसके बाद देखिए किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है साथियों बताइए। तो कौन सा ऐसा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है? तो साथियों विटामिन बी बारह में क्या पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है। और ये प्रश्न आपसे एग्जाम में बहुत साथियों पूछा जाता है। तो ये तो आपके साथियों विज्ञान के यानी कि साइंस के बीस क्वेश्चंस हो गए। अब हम लोग देखेंगे अभी कुछ महीने के पहले की बहुत पुरानी करंट अफेयर मैं नहीं लेकर आया हूं, मैं साथियों तीन से चार महीने की ही करंट अफेयर लेकर आया हूं या थोड़ा उससे ज्यादा होगा, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे साथियों एकदम टॉप लेवल के करंट अफेयर के क्वेश्चन। तो ये प्रश्न साथियों आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, आपके आपकी शिफ्ट में भी पूछा जा सकता है और आपके मित्र की शिफ्ट में भी पूछा जा सकता है। आपसे पूछा जा रहा है साथियों भारत रत्न के बारे में, यानी कि जो बिहार के कौन से ऐसे पूर्व मुख्यमंत्री थे जिनको मरणोपरांत देश का सर्वोच्च सम्मान यानी कि भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया है। तो अभी साथियों हाल फिलहाल में किसको सम्मानित किया गया है आप लोग ध्यान रखेंगे, इनका नाम था कर्पूरी ठाकुर और ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे। इनको साथियों भारत रत्न 2024 दिया गया है। तो आंसर आपका जाएगा डी के साथ। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन है कि जनवरी 2024 में 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन कहां पर किया गया था? तो कहां पर किया गया था साथियों? महाराष्ट्र के नासिक में किया गया था, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। उसके बाद देखिए जनवरी 2024 में साथियों अगर बात करें, जनवरी 2024 में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा भारत के पहले पूर्ण बालिका सैनिक स्कूल का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो कहां पर किया गया साथियों? मथुरा में किया गया था। आंसर आपका ए के साथ जाएगा। दिसंबर 2023 में भारत के पहले साइबर सुरक्षा केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया गया साथियों? तो चंडीगढ़ में किया गया, ये आप लोग ध्यान रखें। आंसर आपका जाएगा डी के साथ। चलिए उसके बाद देखिए साथियों कि सितंबर 2023 में किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद तुषार महाजन रेलवे स्टेशन की अधिसूचना जारी की गई है? तो किसका नाम साथियों बदला गया? आप लोग ध्यान रखेंगे उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद तुषार महाजन रेलवे स्टेशन कर दिया गया। आंसर आपका ए के साथ। दिसंबर 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस किले में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किया था? तो किस किले की बात चल रही है साथियों? राजकोट किले की बात चल रही है। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। अब उसके बाद देखिए दिसंबर 2023 में भारत सरकार ने किस संगठन को विधि विरुद्ध संगठन घोषित किया था? तो किसकी बात चल रही है साथियों बताने की कोशिश करेंगे कि राइट आंसर यहां पर आपका साथियों क्या हो सकता है बताइए। चलिए तो यहां पर अगर बात करें option number A right answer होगा, बी, सी या डी होगा। तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, तहरीक ए हुर्रियत जम्मू कश्मीर में जो है साथियों, इसको क्या किया साथियों, इस संगठन को वीर विरुद्ध संगठन घोषित कर दिया, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए दिसंबर 2023 में काशी तमिल संगमम 2023 का उद्घाटन साथियों कहां पर किया गया? तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों कहां पर किया गया, नहीं ये पूछा आपसे जा रहा है कि किसके द्वारा किया गया, तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। उसके बाद देखिए दिसंबर 2023 में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री कौन है? अमित शाह है। तो अमित शाह ने कहां पर सरदार वल्लभ भाई पटेल की 15 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो यहां पर अगर बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा, गुजरात का गांधीनगर इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। उसके बाद देखिए कि दिसंबर 2023 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित किया है? तो किस हवाई अड्डे की बात चल रही है साथियों, सूरत हवाई अड्डे की बात चल रही है। आंसर आपका सी के साथ जाएगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो अब आपके सामने साथियों यहाँ पर रीजनिंग के 25 क्वेश्चन आएंगे और Math के 20 क्वेश्चन आएंगे, जिस टाइप के आपके एग्जाम में क्वेश्चन साथियों पूछे जाएंगे। और बहुत शानदार तरीके से साथियों यहाँ पर आज की इस क्लास में मैं आपको रीजनिंग को और Math को समझाने वाला हूं। यहाँ पर साथियों लिखा है कि उस आरेख को आपको चुनना है जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच संबंध का सही निरूपण करता है। यहाँ पर साथियों खिलाड़ी है, क्रिकेटर है, बल्लेबाज है, तो कौन सा आपको राइट आंसर यहाँ पर लग रहा है? देखिए अगर बात करें ना, ये जो क्रिकेटर होते हैं ये भी खिलाड़ी ही होते हैं और जो बल्लेबाज होते हैं ये भी साथियों खिलाड़ी ही होते हैं। तो ये आपका क्या हो गया सर्किल, ये खिलाड़ियों का हो गया। और उसके अंतर्गत अगर बात करें जो आपके क्रिकेटर होते हैं ना साथियों, क्रिकेटर के अंतर्गत ही तो साथियों बल्लेबाज हैं, क्योंकि जो बल्लेबाज होते हैं साथियों एक तरीके से वो क्रिकेटर ही होंगे, ठीक है ना। तो इस टाइप का साथियों आपका बनेगा और इस टाइप का आपको कहां नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रहा है, तो यही आपका बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद देखिए छह का संबंध साथियों चौंतीस से है, उसी प्रकार नौ का संबंध किससे होगा, बयालीस से, चौवन से, इक्यासी से या साथियों उन्नासी से, बताइए। देखिए अब अगर बात करें ये छह से चौंतीस कैसे बना है, तो मुझे यहां पर इतना लग रहा है कि जब हम छह का स्क्वायर करते हैं ना तो साथियों छत्तीस आता है, तो छह का स्क्वायर करने पर छत्तीस आता है, यह है चौंतीस, तो माइनस दो कर दो साथियों, क्या आ जाएगा, चौंतीस आ जाएगा। अगर उसी प्रकार साथियों नौ का स्क्वायर होता है साथियों इक्यावन, और जब नौ के स्क्वायर में से इक्यावन में से दो माइनस करते हैं साथियों आता है उन्नासी, यानी कि सेवेंटी नाइन। क्या साथियों सेवेंटी नाइन ऑप्शन में है? तो साथियों बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर डी में है, और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप को पूर्ण करेगी। यानी कि यहाँ पर जो प्रश्नवाचक चिन्ह आप देख पा रहे हैं ना, यहाँ पर आपको बताना है कैसे क्या होगा। देखिए ये यहाँ पर सर्किल आया है तो ऐसा सर्किल साथियों ये यहाँ पर भी आएगा, मतलब इसको ये पूरा करेगा, ठीक है। अगर बात करें साथियों तो यहां पर हम बना लेते हैं एक तरीके से, तो यहां पर एक ये आ जाएगा सर्किल का वन बाई फोर। अगर बात करें, देखिए आप देख पा रहे होगे हर एक वर्ग में एक इधर को है और एक इधर को है गोला, एक इधर को एक इधर को, तो एक गोला यहां पर भी बनेगा, यहां पर भी बनेगा, यानी कि यहां पर भी बनेगा और यहां पर भी बनेगा। तो ऐसा साथियों कौन सा ऑप्शन आपको नजर आ रहा है? मेरा मानना है साथियों ऐसा तो साथियों कौन सा ऑप्शन नजर आ रहा है, ये अगर बात करें भाई कौन सा ऑप्शन है, हाँ ऑप्शन नंबर सी में ऐसा नजर आ रहा है जैसे यहां पर मैंने बनाया है। तो जिनका भी आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए साथियों एएलपी में इस टाइप का क्वेश्चन साथियों आपसे पूछा ही पूछा जाता है, तो एक बार कोशिश करिए कि क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो सकता है, बताइए। देखिए सबसे पहले मैं आपके लिए कुछ बेसिक बातें आपको याद करवा देता हूं, बता देता हूं। जैसे कि मान लीजिए साथी एक तारीख को कोई भी दिन है, सपोज that मान लीजिए रविवार एक तारीख को है, तो अगला रविवार कब पड़ेगा, इसमें सात प्लस करेंगे तो अगला रविवार पड़ेगा, यानी कि आठ तारीख को भी क्या पड़ेगा, रविवार पड़ेगा। ये बहुत अच्छी बात है साथियों। देखिए अगर इसमें अगला रविवार कब पड़ेगा साथियों, इसमें सात प्लस करोगे ना, यानी कि पंद्रह तारीख को भी रविवार पड़ेगा। उसके बाद साथियों कब रविवार पड़ेगा, बाईस तारीख को भी रविवार पड़ेगा। ऐसे साथ साथ ऐड करते जाओगे ना तो रविवार पड़ता जाएगा। ये इतनी सी बात आपको इस प्रश्न के लिए मालूम होना चाहिए। अब देखते हैं साथियों हम लोग प्रश्न को कि किसी महीने के तीन दिन बाद, किसी महीने के तीन दिन बाद मतलब एक दो तीन तारीख के बाद, यानी कि चार तारीख को क्या है, शनिवार आता है। तो हमें साथियों इतना मालूम हो गया कि चार तारीख को कौन सा दिन है साथियों, चार तारीख को यहां पर शनिवार बताया गया है। ठीक है भाई साहब, चार तारीख को शनिवार है। अच्छा, उसी महीने की सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा, ये आपसे यहां पर पूछा जा रहा है, बताइए। देखिए जब चार तारीख को शनिवार है तो अगला शनिवार कब पड़ेगा साथियों, चार में सात जोड़ दीजिए, और जब चार में सात जोड़ेंगे तो ग्यारह आएगा, यानी कि ग्यारह तारीख को भी शनिवार पड़ेगा। अगला शनिवार कब पड़ेगा, सात जोड़ दीजिए ग्यारह में तो अट्ठारह तारीख को भी शनिवार पड़ेगा। और उसके अगला शनिवार साथियों कब पड़ेगा, सात जोड़ दीजिए अट्ठारह में पच्चीस, यानी कि पच्चीस को भी साथियों कौन सा दिन पड़ेगा, पच्चीस को भी साथियों यहां पर शनिवार ही पड़ेगा। यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि 27 तारीख को कौन सा दिन पड़ेगा। अरे भाई 26 तारीख ये हो गई, 27 तारीख ये हो गई। 26 तारीख को साथियों कौन सा रविवार होगा और 27 तारीख को कौन सा दिन होगा, सोमवार यहां पर साथियों होगा। तो इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, सोमवार को जाएगा, क्योंकि 27 तारीख को कौन सा दिन होगा ये पूछा गया था और 27 तारीख को हमने निकाल दिया, कौन सा दिन होगा, सोमवार होगा। तो आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों Math और रीजनिंग की अगर बात करें तो Math और रीजनिंग में मैं आपको इतना एक्सपर्ट बनाकर भेजूंगा साथियों एग्जाम हॉल में कि एक सिंगल क्वेश्चन भी आपका गलत नहीं हो सकता। यानी कि एएलपी के लिए आप पढ़ रहे हो तो एएलपी की एक सीट साथियों आपको बहुत आराम से मिल जाएगी, ठीक है ना। चलिए तो साथियों डेली क्लास होगी, आप लोग साथियों चैनल से एकदम जुड़ जाइए। और अगर बात करें एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है साथियों, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर अगर बात करें, यदि किसी सांकेतिक भाषा में इडियट को क्या लिखा है, I D I O T को के एफ के क्यू वी लिखा जाता है, तो G E N I U S को उसी सांकेतिक भाषा में क्या लिखा जाएगा। देखिए, मैं यहां पर अगर बात करें लेटर पोजीशन, रीजनिंग को करने का, अगर आपको रीजनिंग करना है तो अगर लेटर पोजीशन आपको मालूम है तो 50% क्वेश्चन को आप ऐसे ही कर डालोगे। लेटर पोजीशन क्या, जैसे कि एक की जो पोजीशन होती है वो एक पर होती है, बी की पोजीशन जो होती है वो दो पर होती है, सी की पोजीशन तीन पर होती है, उसी प्रकार वाई की पोजीशन साथियों 25 पर होती है, जेड की पोजीशन साथियों 26 पर होती है। ये ए से लेकर जेड तक की पोजीशन आपको मालूम होना चाहिए, जैसे कि ओ की पोजीशन 15 पर होती है, टी की पोजीशन 20 पर होती है, आर की पोजीशन 18 पर होती है। तो आप बहुत आराम से साथियों सवाल को कर लोगे। अब ये वैसे तो साथियों 10 सेकंड का सवाल है, 15 सेकंड का, लेकिन मैं इसको आपको समझा रहा हूं तो हो सकता हो एक मिनट भी लग जाए। अब देखिए इन लेटर से ये लेटर कैसे बना है, तो आई की अगर बात करें, आई होता है साथियों कितने पर, आई होता है 9 पर, डी होता है 4 पर, आई होता है 9 पर, ओ होता है 15 पर और टी होता है 20 पर। उसके बाद इसकी लेटर पोजीशनिंग कर लेते हैं, के होता है साथियों 11 पर और एफ होता है 6 पर साथियों, के होता है 11 पर, क्यू होता है 17 पर और वी होता है साथियों 22 पर, वी होता है 22। देखिए अब साथियों 9 से यहां पर 11 हुआ यानी कि 2 बढ़ाया गया है, 4 से यहां पर साथियों 6 हुआ यानी कि 2 बढ़ाया गया है, 9 से साथियों 11 हुआ है 2 बढ़ाया गया है और 15 से 17 हुआ है तो 2 बढ़ाया गया और 20 से 22 हुआ है तो 2 बढ़ाया गया है। यानी कि हर एक लेटर में साथियों इसको बनाने के लिए जब 2 2 बढ़ाया जा रहा है तो इसको साथियों कैसे बदलेंगे, इसमें भी 2 2 ही बढ़ाया जाएगा। तो जी होता है 7 पर, 7 में 2 बढ़ाएंगे 9 आता है, 9 पर होता है साथियों आई, ई होता है 5 पर, 2 बढ़ाएंगे 7 हो जाएगा, जी हो जाएगा, जी यहां पर आ जाएगा। एन का अगर 2 नंबर बढ़ाएंगे साथियों तो पी आ जाएगा, आई में 2 नंबर बढ़ाएंगे तो के आ जाएगा, यू में 2 नंबर बढ़ाएंगे साथियों तो कितना आ जाएगा, डब्ल्यू आ जाएगा और एस में बढ़ाएंगे 2 नंबर तो यू आ जाएगा। तो अब आपको इतना साथियों देखना है कि ऐसा आई जी पी के कहां पर लिखा है, आई जी पी के और आई जी आई जी आई जी पी के डब्ल्यू यू कहां पर लिखा है साथियों, ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। आपसे यहां पर पूछा जा रहा है कि वह आरेख आपको चुनना है जो नीचे दिए गए वर्गों के मध्य संबंध का सही निरूपण करता है। डॉक्टर हो गए, रोगी हो गए, मनुष्य हो गए, आपको बताना इसमें से कौन सा सबसे साथियों सही लग रहा है, बताने की कोशिश करेंगे, बताइए। देखिए यहां पर अगर बात की, यहां पर एक शब्द है मनुष्य, यानी कि ये मनुष्य का मैंने साथियों यहां पर बना लिया। अब अगर बात करें मनुष्य, रोगी जो होंगे वो भी सारे मनुष्य होंगे और जो डॉक्टर होंगे वो भी मनुष्य होंगे, यानी कि डॉक्टर और रोगी मनुष्य के अंतर्गत ही आएंगे, यानी कि ये डॉक्टर हो गए और ये साथियों कौन हो गए, रोगी हो गए। लेकिन कोई अगर बात करें साथियों यहां पर अलग अलग है ना, तो इस प्रकार से कहां पर बना है साथियों, इस प्रकार से तो आपका ये वाला बना है कह सकते हैं। तो आंसर कुल मिला के आपका जाएगा बी के साथ भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, देखिए और बताइए क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका होगा।
निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से सही संबंध आपको बताने, यानी कि जैसे स्याही का संबंध पेन से होता है उसी प्रकार रक्त का संबंध साथियों किससे होगा, ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए अगर बात करें पेन के अंदर ही तो स्याही होती है, तो रक्त किसके अंतर्गत होता है? रक्त साथियों शिराओं के अंदर होता है। ऐसे आंसर आपका जाएगा ए के साथ। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, यहां पर अगर बात करें कि यदि 40 का इतना प्रतिशत, क्या लिखा हुआ साथियों, 40 का इतना प्रतिशत, यहां पर एक्स मान लेते हैं साथियों, 40 का एक्स प्रतिशत 10 है तो एक्स का मान क्या होगा? तो कभी भी आपको ऐसा का दिख जाए इस तरीके का तो उसका मतलब होता है गुणा, यानी कि 40 लिखेंगे गुणा लगा लेंगे, एक्स लिखा है, और अगर एक्स प्रतिशत लिखा हो ना तो एक्स बटे सौ होता है। अगर यहां पर 10 लिखा होता 10 प्रतिशत तो 10 प्रतिशत का मतलब होता है 10 बटे सौ, अगर 20 प्रतिशत लिखा होता है तो उसका मतलब होता है 20 बटे सौ। तो यहां पर x प्रतिशत लिखा है तो हम मान लेंगे x बटे सौ, ठीक है ना। अब बराबर लगा, बराबर 10 है, तो अब हमें साथियों x का मान निकालना है, यानी कि इसका मान साथियों यहां पर निकालना है। देखिए अब अगर बात करें x बराबर 10 है ना, तो इसकी गुणा हो जाएगी इस 10 से, यानी कि इसकी गुणा हमने कर दी 10 से। और अगर बात करें इस 40 को हम नीचे ले आएंगे भाग के रूप में साथियों, तो यहाँ पर 40 आ गया। अगर बात करें इस जीरो से ये जीरो आपका कट जाएगा, चार एकम चार हो जाएगा, और 100 से कट करेंगे तो 25 यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि चार दूना आपका आठ, दो जाएगा बीस हो जाएगा, चार पंजे आपका बीस। तो x बराबर साथियों आपका कितना मान निकला, x बराबर पच्चीस मान निकला। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ भी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। यहां पर अगर साथियों बात करते हैं कि यदि ए का अर्थ क्या है साथियों, यहां पर लिखा नहीं है सही तरीके से, ठीक है ना, ए का अर्थ यहां पर गुणा होना चाहिए। तो कुल मिला के मैं आपको यहां पर बता देता हूं, थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है। देखिए ए का मतलब क्या है साथियों, ए का मतलब है गुणा, यानी कि जहां पर भी ए आपको नजर आए वहां पर आपको क्या लगा देना, गुणा लगा। जिसके यहां पर ए नजर आए यहां पर गुणा आ जाएगा, यहां पर ए नजर आ रहा है यहां पर गुणा आ जाएगा। उसी प्रकार अगर बात करें साथियों डी का मतलब क्या होगा, ए का मतलब हो गया गुणा और डी का मतलब हो जाएगा साथियों प्लस। जहां पर डी नजर आए आपको प्लस लगा देना है, जहां पर आपको के नजर आए साथियों वहां पर आप भाग का निशान लगा देंगे, और जहां पर आपको एन नजर आए वहां पर आप माइनस का निशान लगा लेंगे। अब ये जो नंबर लिखे ना, ये नंबरों को हम साथियों लिख लेते हैं, जैसे कि 20 लिखा है तो 20 लिख लिया, उसी प्रकार साथियों 15 लिख लिया, 6 लिख लिया, 13 लिख लिया और साथियों 4 लिख लिया। अब यहां पर डी है ना, तो डी का मतलब क्या है, डी का मतलब प्लस है, तो डी की जगह पर साथियों प्लस लिख लिया। उसी प्रकार यहां पर ए लिखा हुआ है, ए का मतलब क्या है साथियों, गुणा है, तो यहां पर हमने गुणा लिख लिया। उसी प्रकार यहां पर एन लिखा है, एन का मतलब साथियों माइनस है, तो यहां पर हमने माइनस लिख लिया, और ए का मतलब क्या है, गुणा है, तो गुणा लिख लिया। अब आपको सिर्फ इसको साथियों कैलकुलेट करना है, आंसर आपका आपके सामने आ जाएगा। अगर 20 हमने यहां पर लिख लिया, प्लस लगा लिया, 15 छंग कितने होते हैं साथियों, 15 पंजे पचहत्तर, 15 छक्का नब्बे होते हैं, माइनस तेरह आपके बावन हो गए, ठीक है ना। तो यहां पर साथियों 13 चौक आपके बावन हो गए। अब अगर बात करें साथियों 20 प्लस 90 कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा।
110 में से साथियों जब बावन जाएगा तो कितना बचेगा साथियों, यहाँ पर आठ आ जाएगा और साथियों यहाँ पर दस हो जाएगा, यहाँ पर पांच आ जाएगा, यानी कि अट्ठावन आपके इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। और जिनका आंसर यहाँ पर कुल मिला के आ चुका है अट्ठावन तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। तो इस टाइप का भी साथियों एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। और एएलपी की अगर बात करें, जो आपका सीरीज वाला क्वेश्चन है कि एएलपी के एग्जाम में सीरीज वाला क्वेश्चन ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। तो यहां पर अगर बात करें पाँच सौ अट्ठाईस है, उसके बाद पाँच सौ इक्कीस आया है, फिर पाँच सौ आ गया है। तो यहां पर साथियों कौन सा नंबर आएगा और उस नंबर के बाद चार सौ सोलह होना चाहिए, फिर उसके बाद चार सौ तिरपन होना चाहिए, बताइए। तो यहां पर साथियों जब हम बात करते हैं, हमें इतना पता है कि पाँच सौ अट्ठाईस की जब हम बात करते हैं, पाँच सौ अट्ठाईस से पाँच सौ इक्कीस जो हुआ है कितना माइनस हुआ है साथियों, सात माइनस हुआ है। यहां पर साथियों कितना माइनस हुआ है, यहां पर इक्कीस माइनस हुआ है। और यहां पर साथियों कितना माइनस हुआ है देख लेते हैं साथियों, तो यहां पर तीन हो जाएगा, फिर आपका यहां पर छह हो जाएगा, तिरसठ माइनस हुआ है। तो अब यहां पर कितना माइनस होना चाहिए, देखिए भाई साहब, सात एकम सात, सात दूना चौदह छोड़ दिया, सात तिया इक्कीस, ठीक है, सात दूना चौदह, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, तो यहां पर साथियों पैंतीस आ जाना चाहिए। सात दूना चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, ठीक है, सात पंजे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सत्ते उनचास, सात अट्ठे छप्पन, ठीक है ना। एक बार देख लेते हैं हम लोग क्या साथियों यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। चलिए, क्योंकि एक बार साथियों यहां पर जब प्लस हुआ है, फिर जो यहां पर नंबर होगा, यहां, यहां के लिए भी कुछ नंबर आना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर देख लेते हैं साथियों क्या यहां पर आ सकता है। तो पाँच सौ में देखिए पाँच सौ अट्ठाईस में से सात घटाए तो पाँच सौ इक्कीस आ गया, पाँच सौ इक्कीस में से इक्कीस घटाए तो साथियों पाँच सौ आ गया, पाँच सौ, पाँच सौ में से पैंतीस जब घटाएंगे साथियों कितना आ जाएगा, चार सौ पैंसठ यहां पर आ जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आ जाना चाहिए। देखिए भाई साहब, सात एकम सात, सात दूना चौदह, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सत्ते उनचास। तो अब यहां पर साथियों उनचास घटाना चाहिए। अगर यहां पर उनचास घट रहा है तो यही सही हो जाएगा। एक बार देख लेते हैं उनचास घटाकर साथियों पंद्रह में से कितना, सॉरी पांच में से नौ जा नहीं सकता, पंद्रह में से नौ जाएगा छह बचेगा, यहां पर पांच हो जाएगा तो एक बचेगा साथियों, यहां पर चार आ जाएगा। बिल्कुल साथियों चार सौ सोलह यहां पर भी है, चार सौ सोलह यहां पर भी है, यानी कि कहा जा सकता है साथियों पांच सौ अट्ठाईस में से सात घटाने पर पांच सौ इक्कीस आया, पांच सौ इक्कीस में से इक्कीस घटाने पर पांच सौ आया, पांच सौ में से पैंतीस घटाने पर चार सौ पैंतीस, चार सौ पैंसठ आया, और चार सौ पैंसठ में से उनचास घटाने पर साथियों चार सौ सोलह आया, और चार सौ सोलह में से तिरसठ घटाया जाएगा तो तीन सौ तिरपन आ जाएगा। कुल मिला के ये सात के पहाड़े की सीरीज साथियों बन रही है। क्या सात के पहाड़े की साथियों सीरीज यहां पर आपके सामने बन रही है? तो आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अगर आपकी समझ में ना आया हो एक बार दोबारा से साथियों उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखेंगे, समझ में आपकी आ जाएगा, ऐसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देखिए भाई ये साथियों कुछ नहीं, इकतालीसवें नंबर का क्वेश्चन है। बत्तीस का संबंध जैसे अट्ठाईस से है, उसी प्रकार एक सौ साठ का संबंध साथियों किससे होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए यहां पर अगर बात करें बत्तीस से कितना माइनस किया हमने, चार साथियों माइनस किया, तो क्या यहां पर चार माइनस करके एक सौ छप्पन टाइप का कुछ आ रहा है? तो नहीं आ रहा है। हम लोग साथियों यहां पर कैसे हम लोग आंसर तक पहुंचेंगे, देखिए अगर बात करें इसको अगर भाग कराएं साथियों किससे, आठ से, तो आठ चौक आपका कितना हो जाएगा साथियों, आठ चौक आपका बत्तीस हो जाएगा, यहाँ पर चार आ जाएगा। अब इस चार में अगर हम सात की गुणा करा देते हैं तो हमें अट्ठाईस मिल जाता है। उसी प्रकार इसको भी अगर हम साथियों आठ से भाग दें कितना बचेगा, बीस आ जाएगा, आठ दूना सोलह, बीस हो जाएगा। अगर हम इस बीस की भी साथियों जैसे यहाँ पर सात से गुणा कराई, ऐसे इस सात से गुणा कराए साथियों तो एक सौ चालीस आ जाएगा, ठीक है ना। क्या एक सौ चालीस साथियों ऑप्शन में है, देख लेते हैं। तो ये जीरो साथियों एक्स्ट्रा यहां पर आ गया, एक सौ चालीस साथियों ऑप्शन में है, बिल्कुल है। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। आपसे यहां पर पूछा जा रहा है कि कवई का संबंध मीठे पानी से है, तो खारे पानी का खारे पानी से कौन संबंधित होगी, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है। तो कवई एक टाइप की मछली होती है जो कहां पर रहती है, मीठे पानी में रहती है। तो खारे पानी में साथियों कौन सी मछली रहती है, एक मछली होती है जिसका नाम होता है स्नेहमीन। स्नेहमीन प्रकार की मछली साथियों खारे पानी में रहना पसंद करती है और कवई प्रकार की मछली साथियों मीठे पानी में रहना पसंद करती है। तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। यहां पर लिखा हुआ है साथियों एस एन ए के ई और इसको साथियों इस तरीके से लिखा गया है। किस तरीके से लिखा गया है, V Q D N H को लिखा गया, जिस तरीके से लिखा गया उसी तरीके से इसको साथियों क्या लिखा जाएगा ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए लेटर पोजीशन सबसे पहले आप लोग कर लीजिए। एस जो होता है साथियों वो उन्नीस पर होता है, एन चौदह पर होता है, ए एक पर होता है, के ग्यारह पर होता है और ई पांच पर होता है। उसी प्रकार अगर बात करें वी की साथियों बाईस पर होता है, क्यू सत्रह पर होता है, डी चार पर होता है, एन चौदह पर होता है और एच आठ पर होता है। अब यहाँ पर देखिए साथियों उन्नीस से ये बाईस हुआ, यानी कि कितना बढ़ाया गया, तीन बढ़ाया गया। चौदह से सत्रह हुआ, कितना बढ़ाया गया साथियों, तीन बढ़ाया गया है। एक से चार हुआ, तीन बढ़ाया गया। ग्यारह से चौदह हुआ, तीन बढ़ाया गया। पांच से आठ हुआ, तीन बढ़ाया गया है। तो यहाँ पर भी साथियों तीन ही तीन बढ़ाएंगे। सी में जब तीन बढ़ाएंगे तो कितना आ जाएगा साथियों, ई आ जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> ई तो पांच पर होता है साथियों, ई पांच पर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एफ आएगा, यहाँ पर साथियों एफ आ जाएगा। आर अट्ठारह पर होता है, तीन बढ़ाएंगे इक्कीस आ जाएगा, तो यहाँ पर यू आ जाएगा, यहाँ पर साथियों डी आ जाएगा। उसके अलावा साथियों यहाँ पर क्या आ जाएगा, अगर बात करें एफ यू डी हो गया और डी चार पर होता है, तीन बढ़ाएंगे तो साथियों सात आ जाएगा, सात पर जी होता है, फिर यहाँ पर ओ आ जाएगा और यहाँ पर साथियों एच आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं एफ यू डी, कहाँ पर ऐसा कुछ लिखा हुआ है, F U D, F U D, F U D आपका ये लिखा हुआ है, तो यही आपके इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है और जिनका आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए साथियों कि यहाँ पर साथियों अगर बात करें ना, लिखा हुआ है ये तेरह कुछ नहीं है, चार होगा साथियों यहाँ पर, <clears throat> तीन भी नहीं, ये भी नहीं है, मतलब यहां से शुरू हुआ है तीन है, फिर बारह है, फिर अड़तालीस है, फिर एक सौ बानवे आया है। तो यहां पर अब आपको बताना है क्या नंबर आएगा, तीन सौ चौरासी, नौ सौ छियासठ, सात सौ अड़सठ या चार सौ चौरासी। तो सबसे पहले हमें ये देखना होगा ये तीन से चार कैसे बढ़ा है। अरे भाई इसकी चार से गुणा कर दो, सिंपल सी बात है, बारह हो जाएगा, तीन चौक बारह। अब 12 से 48 कैसे बने, इसकी भी चार से गुणा करना पड़ेगी, 12 चौक आपका 48। तो मेरे हिसाब से साथियों इसकी भी चार से गुणा करेंगे तभी ये बानवे, एक सौ बानवे बनेगा। देख लेते हैं, चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस का दो हासिल लग गया तीन, चार चौक सोलह और तीन आपका उन्नीस, बिल्कुल सही है। तो इसकी भी साथियों हमें तीन चार से ही गुणा कराना पड़ेगी, यानी कि चार दूना आठ, नौ चौक आपका छत्तीस हो जाएगा, चार एकम चार और तीन सात, यानी कि सात सौ अड़सठ का साथियों ऑप्शन में है, तो बिल्कुल है साथियों ऑप्शन नंबर सी में है, और यही आपके इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए साथियों यहाँ पर एल एम एन है, उसके बाद आर एस टी है, उसके बाद डब्ल्यू एक्स वाई है। तो आपको बताना है कि इस प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर क्या आएगा। ये पैंतालीसवें नंबर का साथियों यहाँ पर क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर बात करें सबसे पहले लेटर पोजीशन आप लोग करा लो। डब्ल्यू जो होता है वो तेईस पर होता है, एक्स चौबीस पर होता है और वाई कितने पर होता है, पच्चीस पर होता है। उसी प्रकार आर साथियों अट्ठारह पर होता है, एस उन्नीस पर होता है और टी बीस पर होता है। अगर बारह की बात करें तो बारह पर हो जाएगा, एम तेरह पर हो जाएगा और एन चौदह पर हो जाएगा। अब आप यहां पर साथियों देखिए कि ये तेईस से अट्ठारह हुआ है, कितना माइनस हुआ है साथियों, तेईस से जब अट्ठारह होगा तो जाहिर सी बात है पांच माइनस होगा, यहां पर पांच माइनस हो गया। अट्ठारह से बारह हुआ साथियों, कितना माइनस हुआ है, छह माइनस हुआ है। तो अब जाहिर सी बात है साथियों यहां पर अगर तीन लेटर होंगे तो यहां से इस पे जाने के लिए हमें सात माइनस करना पड़ेगा, यानी कि इस बारह में से सात माइनस करेंगे तो पांच आएगा और पांच पर आता है साथियों ई। और ई कौन से ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर डी वाले में, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन पूरा सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे। देखिए चौबीस है यहाँ पर, चौबीस से क्या हुआ है, उन्नीस हुआ है तो पांच माइनस हुआ है, और उन्नीस से तेरह हुआ है साथियों छह माइनस हुआ है, तो जाहिर सी बात है अब सात माइनस होगा। तो जब साथियों यहां पर अगर सात माइनस होगा तो यहां पर क्या आ जाएगा, छह आ जाएगा यहां पर, ठीक है ना। तो यहां पर छह आ जाएगा और छह पर होता है साथियों एफ, ठीक है। उसके बाद देखिए यहां पर साथियों पांच माइनस हुआ है, फिर साथियों कितना छह माइनस हुआ है, तो अब सात माइनस होगा तो सात आ जाएगा, यानी कि जी आ जाएगा। तो आंसर आपका वही रहा साथियों ई एफ जी, और जिनका आंसर यहां पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न है कि लेफ्टिनेंट है, उसके बाद कैप्टन है, उसके बाद आपको बताना उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, और उनके बाद जो होंगे वो लेफ्टिनेंट कर्नल होते। देखिए पहले लेफ्टिनेंट हो जाएंगे, फिर कैप्टन हो जाएंगे, और उसके बाद अगर बात करें मेजर हो जाएंगे, और मेजर के बाद साथियों लेफ्टिनेंट कर्नल हो जाएंगे। तो कुल मिला के आपका आंसर जो जाएगा, यानी कि अगर ये क्रम आपके एग्जाम में आए तो ये क्रम आपको साथियों ध्यान रखना है, प्रश्न आप बहुत आराम से कर डालोगे। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, यहां पर अगर बात करें अगर इस शब्द को साथियों इस टाइप से लिखा जा सकता है तो इस शब्द को साथियों किस टाइप से लिखा जाएगा, ए बी सी या डी के रूप में। तो यहां पर देखिए, यहां पर अगर बात करें साथियों, आप जो अंत की चीजें देख रहे हैं ना, ये ट्रेस लिखा हुआ है तो ट्रेस यहां पर भी लिखा हुआ है, ट्रेस यहां पर भी लिखा है। सिर्फ साथियों एस से क्या कर दिया गया, एक नंबर पीछे कर दिया, यानी कि एस से आर कर दिया। एस होता उन्नीस पर, आर होता अठारह पर, एक माइनस कर दिया। तो यहां पर भी जैसा लिखा हुआ है वैसा ही साथियों यहां पर हम लोग लिख लेंगे, ठीक है ना। लेकिन क्या करेंगे, पी होता है सोलह पर, हम पंद्रह वाला लेटर लिख लेंगे और पंद्रह होता, पंद्रह पर होता है साथियों ओ। तो ऐसा क्या आपको साथियों नजर आ रहा है, अगर बात करें ओ यू एल एस ई नजर आ रहा है तो बिल्कुल नजर आ रहा है साथियों, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर देखिए और बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पर दो है, सात है, एक है, तीन है, चार है और इसको कैलकुलेट करके यहाँ पर नौ बनाया गया है। उसी प्रकार तीन है, तीन है, पाँच है, दो है, चार है, इसको कैलकुलेट करके साथियों पाँच बनाया गया है। तो साथियों छः नौ दो तीन चार को कैलकुलेट करके यहाँ पर क्या नंबर बनेगा ये आपसे पूछा जा रहा है। ग्यारह बनेगा, सात बनेगा, चार बनेगा या साथियों दस बनेगा, बताइए। चलिए देखिए यहां पर अगर बात करें साथियों, हम अगर बात करें ये सब जोड़ एक बार जोड़ के देखिए, सात और एक आठ हो जाएगा, आठ आपका ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह पंद्रह हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। तो अगर अट्ठारह बनता ना तो हम आधे कर सकते थे। इसको देखेंगे चार और दो आपका कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। चार दो आपका छः हो जाएगा, छः और पाँच ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह और चौदह हो जाएगा, चौदह पंद्रह सोलह सत्रह हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, ठीक है ना। तो सत्रह से यहाँ पर पाँच आ रहा है, ये भी साथियों नहीं हो सकता। अगर बात करें साथियों चार और दो आपका छः हो जाएगा, छः और सात कितना हो जाएगा साथियों, तेरह हो जाएगा। अगर हम साथियों तेरह में से इसका जोड़ माइनस करा दे, यानी कि तेरह में से चार माइनस करा दे तो नौ आता है साथियों, और यहां पर भी नौ लिखा हुआ है। यानी कि अगर बात करें ये जो ऊपर वाले नंबर है ना साथियों, इसको प्लस करा दें, यानी कि तीन तीन छः छः पाँच ग्यारह, ग्यारह में से किसको माइनस करा दे, इनके जोड़ को माइनस करा दे, इनका जोड़ कितना निकलेगा छह, यानी कि ग्यारह में से अगर साथियों छह जाएगा तो पांच बचेगा और वही यहां पर साथियों नंबर है। तो तरीका हमें मालूम पड़ गया, यानी कि छह का नौ का दो का जोड़ कितना होता है साथियों, सत्रह होता है, ठीक है, सत्रह होता है। सत्रह में से अगर चार और तीन माइनस कर देंगे, यानी कि साथियों सात माइनस कर देंगे तो दस बचेगा, यानी कि यहां पर जो नंबर आएगा मेरे हिसाब से वो दस आना चाहिए। क्या दस कहीं ऑप्शन में है साथियों? तो बिल्कुल ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी वाले में, और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। दिए गए सांख्यिकीय अंकों में अंक गणितीय संक्रियाएं लगे, यानी कि कुल मिला के इसको सॉल्व करना है, लेकिन ये साथियों सही नहीं लिखा है। मैं आपको यहाँ पर साथियों सही प्रकार से अगर लिखकर दिखाऊं तो चार है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ साथियों, देखिए मैं आपको समझा देता हूँ, चार है और यहाँ पर अगर बात करें तीन है, फिर साथियों चार है और बराबर अड़तालीस है। यानी कि ये जो जगह है आपको दिख रहे हैं ना, यहाँ पर आपको कौन से ऐसे दो साइन फिट करना है ताकि इसको कैलकुलेट करने पर साथियों अड़तालीस आ जाए। तो सबसे पहले हम ऑप्शन नंबर ए को लिखते हैं, यानी कि यहाँ पर भी अगर गुणा का निशान लगा दे और यहाँ पर भी अगर गुणा का निशान लगा दे तो कि ये अड़तालीस बन जाएगा साथियों। चार तिया बारह होते हैं और बारह तिया आपके अड़तालीस होते हैं। तो अगर बात करें साथियों आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। बाकी प्लस प्लस लगाओगे तो अड़तालीस नहीं बन पाएगा, गुणा प्लस लगाओगे तब भी नहीं बन पाएगा और प्लस माइनस लगाओगे तब भी नहीं बन पाएगा। तो आंसर आपका जाएगा ए के साथ। ये थोड़ा प्रश्न में साथियों थोड़ी सा टाइपिंग सही तरीके से नहीं हो पाई थी। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि यदि किसी सांकेतिक भाषा में B R A I N को क्या लिखा जाता है, C S B J O लिखा जाता है, तो उसी रूल के अनुसार उसी सांकेतिक भाषा में M K M A K E R को क्या लिखा जाएगा। चलिए तो यहां पर अगर बात करें, बहुत सिंपल सा प्रश्न है साथियों। देखिए बी से यहां पर हमें सी दिख रहा है।
तो एक बढ़ाया गया। आर से यहाँ पर साथियों ए एस दिख रहा है, एक बढ़ाया गया। ए से यहाँ पर साथियों बी दिख रहा है, एक बढ़ाया गया। आई से यहाँ पर जे हो गया, एक बढ़ाया गया। और एन से यहाँ पर ओ हो गया, एक बढ़ाया गया। तो एम के बाद ए एन आता है, ए के ए, ए के बाद बी आता है, के के बाद एल आता है, ई के बाद एफ आता है, आर के बाद साथियों एस आता है। तो एन बी एल कहां पर लिखा हुआ है, N B L F S कहां पर लिखा हुआ है, ये तो साथियों ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा। तो पी क्यू क्वेश्चन नंबर क्या है साथियों, इक्यावन क्वेश्चन नंबर है। पी क्यू आर एस और टी साथ बैठे हैं, टी एक अंतिम छोर पर है, पी और टी का पड़ोसी है और क्यू के बाएं ओर से तीसरे स्थान पर है, टी से दाएं चौथे स्थान पर कौन बैठा है ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए अगर बात करें कभी भी ऐसा क्वेश्चन आपको दिखाई दे तो एक लाइन खींच लो। कितने लोग हैं, चार पांच लोग बैठे हैं, तो पांच हमने पॉइंट बना लिए, एक दो तीन चार पांच। और बहुत जल्दी जल्दी बनाना है साथियों, मैं तो बहुत आराम से बना रहा हूं क्योंकि मुझे आपको समझाना है। यहां पर भी दो लाइन हम खींच लेंगे ताकि एक लाइन अगर हमारी गलत हो जाए, रूल के अकॉर्डिंग हो जाए, तो हम दूसरी पे चलेंगे। देखिए P Q R S T सात बैठे हैं, ये लोग हैं। टी एक अंतिम छोर पर बैठा है, यानी कि टी यहां पर भी बैठ सकता है और टी यहां पर भी बैठ सकता है। तो अब हम कहां पर बैठा लें टी को, हमें नहीं पता है साथियों, क्योंकि यहां पर नहीं बताया गया टी दाएं ओर है या बाएं ओर है। तो हमने इसलिए दो लाइन बनाई है साथियों, एक में हमने दाएं तरफ बैठा दिया है टी को और एक तरफ हम बाएं की तरफ बैठा देंगे। उसके बाद लिखा है कि पी जो है ना ये टी का पड़ोसी है, मतलब पी जो आएगा टी के पड़ोस में आएगा, या तो यहां आएगा या पी साथियों यहां आएगा। उसके बाद लिखा है कि पी जो है टी का पड़ोसी है, ठीक है, और क्यू के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि पी जो है ना, पी साथियों क्यू के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है। तो क्यू का बायां क्या, हम क्यू यहीं पर तो साथियों रख सकते हैं, क्यू के बाएं से बोलना है ना, तो क्यू का बायां तो इधर ही होगा साथियों, यानी कि पी जो है क्यू के बाएं से तीसरे स्थान पर, एक दो तीन, बिल्कुल तीसरे स्थान पर है। अब अगर हम यहां पर क्यू को बैठा लेंगे तो क्यू का बायां तो इधर हो जाएगा, तो इसलिए ये वाला गलत हो जाएगा, ये वाला साथियों लाइन बिल्कुल सही हो जाएगी और सही हो जाएगी। तो इतना आपकी समझ में आ गया, इसको कट कर देंगे। देखिए अब उसके बाद लिखा है, देखिए P जो है ना वो T के पड़ोसी है, बिल्कुल T का पड़ोसी है, और Q के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, एक दो तीसरे पर बैठा दिया। T से दाएं चौथे स्थान पर कौन है, यानी कि T आपका ये है, इसके दाएं से चौथे स्थान पर कौन है ये आपसे पूछ रहा है। तो एक दो तीन चार, यानी कि चौथे स्थान पर साथियों कौन है, तो Q है, इसलिए आंसर आपका जाएगा Q के साथ, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। यहां पर अगर आपसे पूछा जाए कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार अगर मैं आपसे कहूं लिखना है, तो क्या आप साथियों इसका राइट आंसर दोगे, बताइए।
देखिए जे ओ जे ओ तो सब में है, जे ओ यहाँ पर भी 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 है। अब देखिए अल्फाबेट में सबसे पहले क्या आता है, तो सी सी आता है, तो सी यहाँ पर भी, सी यहाँ पर भी, सी यहाँ पर भी है। यू तो बाद में आता है, उससे पहले के आता है, तो ये साथियों सबसे पहले हो जाएगा। उसके बाद अब इसको कट कर दो, हटा दो। अब अगर बात करें सी यू, सी यू यहाँ पर भी एन पहले आता है अल्फाबेट में या एल पहले आता है, एल पहले आता ना है तो ये उसके बाद आ जाएगा साथियों। उसके बाद आपका ये चौथा वाला आ जाएगा और उसके बाद आपका ये वन वाला आ जाएगा। तो ऐसा क्रम आपको कहां पर नजर आ रहा है, दो तीन चार एक, दो तीन चार एक साथियों कहां पर है, दो तीन चार एक तो साथियों ऑप्शन नंबर बी में है और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन है कि एक विशिष्ट कूट भाषा में D A N G E R को एक चार पाँच दो तीन सात लिखा जाता है और R A N C O R को सात चार पाँच नौ छः सात लिखा जाता है। तो अब आपसे पूछा यह जा रहा है कि आर ए जी ई की जगह पर साथियों क्या लिखा जा सकता है। देखिए कभी भी आपको ऐसा नजर आए कि बहुत सारे लेटर लिखे हो और उनके कुछ नंबर कोड लिखे हो और फिर एक और ऐसे ही कुछ बहुत सारे लेटर लिखे हों, फिर उनके कोड लिखे हों, फिर जो अंत वाला लेटर आपको दिए जाएंगे, मतलब कहा जाएगा कि आर का कोड भी इसी में होगा, ए का कोड भी इसी में होगा, जी का कोड भी और ई का कोड भी। अब देखिए आर कहां पर है, आर साथियों यहां पर है, तो आर का कोड क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। और इसको कंफर्म करने के लिए हम यहां पर भी चेक कर लेंगे, आर यहां पर भी है, यहां पर और यहां पर और यहां पर भी सात और सात है। तो कहा जा सकता है साथियों आर का कोड सात हो जाएगा, ए का कोड साथियों कोड क्या होगा, ए का कोड चार हो जाएगा, तो ए का कोड चार हो गया। जी का कोड साथियों क्या हो जाएगा, जी का आपका कोड जो होगा ना वो दो हो जाएगा, तो दो हो गया। और ई का कोड साथियों क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। इनके चौहत्तर तेईस का कहीं पर साथियों लिखा हुआ है तो बिल्कुल लिखा हुआ है, आंसर सी में लिखा है और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों डायरेक्शन का एक क्वेश्चन है। जब भी मैं आपको डायरेक्शन चैप्टर का कोई क्वेश्चन बताता हूं, समझाता हूं, तो कुछ बातें आपको बताता हूं। मैं आपको साथियों बताता हूं कि सीधा हाथ जो होता है, आपसे कहा जाए कि सीधे हाथ पे मुड़िए, यानी कि दाएं हाथ पे मुड़िए, तो दायां हाथ ही साथियों क्या होता है, सीधा हाथ कहलाता है। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है साथियों, उल्टा जो अगर कहेगा, उल्टा भी क्या होता है साथियों, उल्टा आपका बायां होता है। यानी कि अगर आपसे प्रश्न में कहा जाए कि सीधे हाथ पे मुड़िए तो सॉरी दाएं हाथ पे मुड़िए या दाएं मुड़िए तो सीधे हाथ पे मुड़ना है। अगर आपसे कहे कि बाएं मुड़ना है तो उल्टे हाथ पे मुड़ना है। उसके अलावा साथियों मैं आपको डायरेक्शन भी बताता हूं हर बार। मान लीजिए आप परीक्षा हॉल में बैठे हैं तो आप कैसे पता कर पाओगे कि भैया पूरब किधर है, पश्चिम किधर है, तो आपको ये आरेख मानना है। मान लीजिए आप ये बैठे हो और आपसे कहा जाए पूरब किधर है तो आप इधर को मुड़ेंगे, यानी कि ये आपका पूरब हो जाएगा। अगर आपसे कहा जाए पश्चिम की मुड़िए तो पश्चिम आपका ये हो जाएगा। उत्तर की तरफ हमेशा उत्तर साथियों ऊपर होगा और दक्षिण हमेशा साथियों नीचे होगा। अब हम लोग बढ़ते हैं साथियों प्रश्न की तरफ। यहां पर लिखा हुआ है कि सौम्या है, मेरे घर से प-, 10 किलोमीटर पश्चिम की ओर गई है। मान लीजिए घर साथियों ये है और 10 किलोमीटर पश्चिम की ओर गई है, यानी कि इधर ही तो जाएगी भाई साहब। देखिए पश्चिम इधर है ना, तो 10 किलोमीटर साथियों पश्चिम की ओर गई, यहां पर पहुंच गई। तब बाएं मुड़ी, बायां किधर बताया, बायां उल्टा हाथ होता है। मान लीजिए आपका, आप इधर जा रहे हो, आपका मुंह इधर तरफ है, तो आपका उल्टा हाथ यही तो होगा, यही होगा, तो उल-, बाएं हाथ पे मुड़ना है और कितना मुड़ना है साथियों, 20 किलोमीटर चलना है, तो 20 किलोमीटर चला दिया। फिर वह पूरब में मुड़ी, पूरब किधर है साथियों, पूरब आपका इधर हो जाएगा, तो पूरब में मुड़ी और 25 किलोमीटर चली, 10 किलोमीटर तो ये हो गया, 25 किलोमीटर साथियों यहां तक पहुंच गया, ठीक है ना। अंत में बाएं मुड़ी, तो बाएं हमने मोड़ दिया, बाएं किधर है, बायां इधर है, बाएं मुड़ी और 20 किलोमीटर चली, बाएं मुड़ी और 20 किलोमीटर चली, क्योंकि 20 किलोमीटर ये है तो इतना ही होगा साथियों 20 किलोमीटर। चलिए ठीक है ना, ये कितना था साथियों, ये आपका टोटल 25 था। अगर बात करें साथियों कि वह मेरे घर से कितनी दूरी पर है, यानी कि उसके घर ये है और ये कितनी दूरी है, यानी कि ये आपको बताना है ये कितनी दूरी है। अगर बात करें साथियों, देखिए ये टोटल 25 है और यहां तक ये 10 किलोमीटर है, तो जाहिर सी बात है यहां तक साथियों कितनी हो जाएगी, 15 किलोमीटर ही तो दूरी हो जाएगी। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, 15 किलोमीटर के साथ जाएगा, आंसर आपका जाएगा बी के साथ भी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कथन आपके सामने है। कथन में साथियों क्या लिखा हुआ है एक बार आप लोग देख लीजिए। कथन में लिखा है क्या भारत में नए विश्वविद्यालय खोले जाने चाहिए, क्या जो नई यूनिवर्सिटी है वो ओपन की जानी चाहिए या नहीं। तो एक निष्कर्ष में कहा गया है कि नहीं भैया, नए विश्वविद्यालय नहीं खोले जाने चाहिए। क्यों? अब रीजन देख लीजिए क्या इन्होंने निष्कर्ष दिया है। हमें उच्च शिक्षा प्राप्त लेकिन बेरोजगार युवाओं की समस्या झेलनी पड़ती है। मतलब जब लोग पढ़ लिख जाते हैं, यूनिवर्सिटी खोलेंगी तो लोग पढ़ेंगे लिखेंगे, तो फिर क्या हमें बेरोजगार युवाओं की समस्या झेलनी पड़ेगी? ऐसा नहीं कह सकते, ये बिल्कुल साथियों विधि के खिलाफ है। ये निष्कर्ष बहुत मजबूत नहीं है क्योंकि ये बेकार है। इस वजह से हम के लोग पढ़ेंगे लिखेंगे और बेरोजगार हो जाएंगे, इस वजह से हम यूनिवर्सिटी ना खोले, ये तो बात बिल्कुल गलत, तो ये तो गलत हो जाएगा। उसके बाद लिखा है क्या भारत में नए विश्वविद्यालय खोले जाने चाहिए, तो कह रहे हैं कि हाँ खोले जाने चाहिए क्योंकि इससे साक्षरता के लक्ष्य को प्राप्त करने में सहायता मिलेगी। अभी भी साथियों जो आइडियल साक्षरता दर होना चाहिए वो नहीं है, तो साक्षरता के लक्ष्य को प्राप्त करने में सहायता मिलेगी, ये साथियों बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा वाला आपका निष्कर्ष निकलता है और दूसरा वाला आपका निष्कर्ष मजबूत है, इसलिए आंसर आपका जाएगा बी के साथ भी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों, यहां पर अगर बात करें ना तो आपने साथियों 20 क्वेश्चंस देखे। कौन से 20 क्वेश्चन आपने साथियों देखे? 20 नहीं 25 होंगे, ठीक है। 25 क्वेश्चन साथियों आपने देखे रीजनिंग के। अब हम लोग देखेंगे 20 क्वेश्चन साथियों Math के। चलिए तो बढ़िया लेवल के साथियों एकदम शून्य से शुरुआत करेंगे और शिखर तक आपको पहुंचा देंगे। तो 70 ग्राम और 1 किलोग्राम का अनुपात आपसे पूछा जाए, 70 ग्राम को हम ऐसा ही लिख लेते हैं और 1 किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, तो मैं कह सकता हूं साथियों 1000 ग्राम होते हैं, क्योंकि यहां पर जब 70 ग्राम में लिखा हुआ है तो यहां पर भी तो हमें ग्राम नहीं बदलना होगा। अब इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, क्या बचा, सात अनुपात सौ बचा, तो ये क्या हो जाएगा, ये अनुपात हो जाएगा। तो सात अनुपात सौ कहां पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है और यही आपका बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। यहां पर अगर बात करें, रूबल एक लड़का है, रूबल ने एक गाड़ी खरीदी साथियों, कितने रुपए की वो गाड़ी खरीदी? दो लाख पचास हजार रुपए की वो गाड़ी खरीदी और उसने वो गाड़ी बेची कितने की? तीन लाख अड़तालीस हजार रुपए की वो गाड़ी बची बेची। उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ? तो साथियों कहा जा सकता है कि अगर बात करें साथियों उसने कितने रुपए की बेची? तीन लाख अड़तालीस हजार रुपए की तो बेची, लेकिन दो लाख पचास हजार रुपए की वो गाड़ी खरीदी। तो कहा जा सकता है इसको माइनस करा दो, हमें पता चल जाएगा उसको प्रॉफिट कितना हुआ, पता चल जाएगा साथियों उसको लाभ साथियों कितना हुआ। तो बात करें अट्ठानवे हजार का उसको प्रॉफिट हुआ। तो अगर आपसे ये पूछता कि उसे कितना लाभ हुआ तो, तो आप बता देते सिंपल सा अट्ठानवे हजार का लाभ हुआ, लेकिन यहां पर पूछा गया है कि कितना लाभ प्रतिशत हुआ है, यानी कि उस लाभ को प्रतिशत में बदलना है। तो कभी भी लाभ को अगर प्रतिशत में बदलना होता है तो लाभ कितना हुआ साथियों? अट्ठानवे हजार, ठीक है। उस लाभ के किनारे को साथियों गुणा सौ लगा देना है और नीचे आपको क्रय मूल्य लिखना है। क्रय मूल्य होता है जो खरीदा है, जिस चीज, जिस दर पर हमने, मतलब जिस प्राइस पर हमने खरीदी है वो चीज। तो खरीदी कितने में है? दो लाख पचास हजार में खरीदी है, तो दो लाख पचास हजार साथियों यहाँ पर लिख लेंगे। अब इसको कैलकुलेट करा लो, आपको लाभ प्रतिशत मिल जाएगा। इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल। अब ऊपर क्या बचा साथियों? नौ सौ अस्सी बचा और नीचे क्या बचा साथियों? पच्चीस बचा। तो अब अगर बात करते हैं इसको पांच से कट करा लीजिए, पांच एकम पांच हो जाएगा, पांच एकम पांच हो जाएगा, चार जाएगा अड़तालीस हो जाएगा, पांच नीम आपका पैंतालीस हो जाएंगे, पांच नीम आपके पैंतालीस हो जाएंगे, तीन जाएगा तीस हो जाएगा, पांच छंग आपके तीस हो जाएंगे, यानी कि एक सौ छियानवे बटे पाँच है। इसको फिर से कट करा लो, पाँच एकम पाँच हो जाएगा, पाँच तीन आपका पंद्रह हो जाएगा, चार जाएगा छियालीस हो जाएगा, पाँच नीम आपका पैंतालीस हो जाएगा, एक बचेगा, अभी भी पॉइंट लगाएंगे जीरो बढ़ाएंगे, पाँच दूना आपका दस हो जाएगा। यानी कि कहा जा सकता है साथियों उनतालीस पॉइंट दो प्रतिशत का उसको फायदा हुआ, उसको प्रॉफिट हुआ, तो आंसर आपका जाएगा उनतालीस पॉइंट दो के साथ। अब उसके बाद देखिए, यदि किसी गोले की त्रिज्या 21 सेंटीमीटर है तो गोले का आयतन आपसे पूछा जा रहा है। मान लीजिए साथियों ये क्या है, ये एक गोला है, इसकी त्रिज्या कितनी बताई गई है, मिड पॉइंट से साथियों किनारे तक आएंगे तो ये साथियों क्या हो जाए, ये 21 सेंटीमीटर की है। ये त्रिज्या साथियों कहलाई जाती है, यानी कि आर बराबर क्या है, आर कहते हैं साथियों त्रिज्या को, आर बराबर इक्कीस है। अच्छा, यहाँ पर पूछा गया है कि गोले का आयतन क्या होगा, तो कभी भी साथियों गोले का आपसे आयतन पूछा जाए, क्या पूछा जाए साथियों, कभी भी आपसे यहाँ पर गोले का आयतन पूछा जाए तो गोले का आयतन का एक फॉर्मूला होता है, एक सूत्र होता है। क्या होता है, चार बटे तीन pi r cube, pi r cube होता है। तो आर की वैल्यू दे रखी है, पाई की वैल्यू साथियों हमेशा कहीं पर भी पाई देखना तो बाईस बटे सात लिख देना पाई की जगह। अब अगर बात करें साथियों गोले का आयतन निकालने के लिए चार बटे तीन रखा और पाई की वैल्यू मैंने आपको बता दी है बाईस बटे सात है और आर की वैल्यू इक्कीस है, यानी कि इक्कीस जो है साथियों वो तीन बार आ जाएगा, तीन बार यहां पर आ गया इक्कीस।
तीन से साथियों ये इक्कीस कट जाएगा, यानी कि तीन सत्ते इक्कीस, इस सात से ये सात आपका कट जाएगा। अब बाईस चौक साथियों कितने होते हैं, बाईस चौक आपके साथियों होते हैं अट्ठासी, बाईस चौक आपके अट्ठासी होते हैं। और इक्कीस और इक्कीस की अगर साथियों बात करते हैं, इक्कीस इक्कीस का आपको मालूम होना चाहिए क्या होता है साथियों, दो एकम दो, दो दूना आपका चार हो जाएगा, यानी कि ये आपका ये चार सौ इकतालीस, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है। तो अगर साथियों यहाँ पर बात करें चार सौ इकतालीस की गुणा किससे करा दे, अट्ठासी से गुणा करा दे, तो आपको गोले का आयतन मिल जाएगा। आठ एकम आठ हो जाएगा, चार अट्ठे आपके बत्तीस हो जाएंगे, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएंगे और तीन आपके पैंतीस हो जाएंगे। यहाँ पर अगर बात करें आठ आ जाएगा, दो आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, तीन आ जाएगा। अगर इसको प्लस हम यहाँ पर करा ले, आठ आ जाएगा, दस का जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद साथियों आठ आ जाएगा और यहाँ पर आठ आ जाएगा और यहाँ पर साथियों तीन आ जाएगा, यानी कि तीन सौ अट्ठासी जीरो आठ, यानी कि अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ कहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये तो साथियों ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, तीन सौ अट्ठासी लिखा हुआ है, सॉरी तीन सौ अट्ठासी जीरो आठ कहाँ लिखा है, ये तो साथियों ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, यानी कि अड़तीस हजार आठ सौ आठ ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ, तो आंसर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए, निम्नलिखित संख्याओं का औसत आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। औसत साथियों कैसे निकालेंगे, कितनी संख्याएं हैं काउंट कर लीजिए, बहत्तर अड़तालीस छिहत्तर, मतलब कुल मिला के साथियों छह संख्याएं हैं। अब ऊपर क्या आएगा, इनका टोटल साथियों ऊपर आएगा, तो टोटल कर लीजिए जीरो जीरो छह और छह आपका बारह, बारह और आठ साथियों बीस, बीस और दो आपका कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, बाईस का दो लगेगा, हासिल का दो लग जाएगा। छह और छह और दो आपका आठ, आठ आठ सोलह हो जाएगा, सोलह और छह की अगर बात करें साथियों बाईस हो जाएगा, बाईस और सात की अगर बात करें साथियों कितना हो जाएगा, बाईस और सात आपका उनतीस हो जाएगा, ठीक है ना, बाईस सात उनतीस हो गया, उनतीस और ये आपका तैंतीस हो जाएगा, तैंतीस सात आपका चालीस हो जाएगा, तो चार सौ दो बटे छः आ गया। इसको साथियों कैलकुलेट कर लो, देख लेते हैं एक बार, छः छंग आपका छत्तीस हो जाएगा, चार बचेगा, छः सत्ते आपका बयालीस हो जाएगा, यानी कि सिक्सटी सेवन आपका यहाँ पर औसत आ जाएगा, यानी कि ये जो संख्याएं हैं इनका औसत निकालने पर क्या आएगा, सिक्सटी सेवन आएगा, आंसर आपका डी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए एक आयत का परिमाप जो है ना एक वर्ग के परिमाप के बराबर है, ठीक है, आयत का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है। यदि आयत का यदि आयत का परिमाप 128 सेंटीमीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। आयत होता है साथियों ये इस टाइप का कुछ, और वर्ग होता है साथियों ये वर्ग इस टाइप का होता है, यानी कि आयत का परिमाप जो है यहाँ पर साथियों दे रखा है, आयत का आयत का जो परिमाप यहाँ पर दे रखा है वो किसके बराबर है साथियों, वो वर्ग के वर्ग के परिमाप के बराबर है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर आयत का परिमाप भी तो दे रखा है, आयत का परिमाप 128 है, आयत का परिमाप 128 है, बराबर क्या हो जाएगा, वर्ग का परिमाप हो जाएगा, वर्ग का वर्ग का परिमाप हो जाएगा, ठीक है ना। तो साथियों वर्ग का परिमाप कितना आ गया, वर्ग का परिमाप एक सौ, वर्ग का परिमाप 128 आ गया। परिमाप क्या होता है, मान लीजिए साथियों इसकी लंबाई अगर ए है और तो इसकी भी लंबाई ए होगी, तो इसकी भी लंबाई ए होगी, इसकी भी लंबाई ए होगी। यानी कि मान लीजिए पाँच अगर इसकी लंबाई है तो पाँच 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 सबकी लंबाई होगी। मतलब परिमाप में इसकी लंबाई, इसकी लंबाई, इन चारों की लंबाई को जोड़ लिया जाता है, वही परिमाप होता है। तो कह सकते हैं साथियों फोर ए हो जाए, इसका परिमाप क्या होगा, फोर ए होगा ना। तो वर्ग का परिमाप साथियों कितना होगा, फोर ए होगा, और फोर ए की वैल्यू कितनी है, एक सौ अट्ठाईस है। तो ए की वैल्यू साथियों कितनी होगी, एक सौ अट्ठाईस बटे चार होगी। चार एकम चार, चार तीन आपका बारह, चार दूना आठ, यानी कि ए बराबर साथियों क्या निकला, ये भुजा है एक, ये भुजा है साथियों, यानी कि ए बराबर जो निकला है वो बत्तीस निकला है, यानी कि एक की अगर बत्तीस है तो वर्ग का क्षेत्रफल आपसे पूछा जा रहा है। अब कुछ नहीं, ए बराबर अगर बत्तीस है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, ए बराबर अगर साथियों बत्तीस है तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर, यानी कि जो भुजा है ना साथियों, अगर इस भुजा का स्क्वायर कर दे तो वो वर्ग का क्षेत्रफल हो जाता है, यानी कि बत्तीस गुणा बत्तीस साथियों कर लो देखकर कितना हो जाएगा, बत्तीस गुना आपका साथियों चौसठ होता है, अगर बात करें तीन गुना आपका छह, तीन तीन नौ हो जाएगा, चार बारह और दस, यानी कि एक हज़ार चौबीस आपका जो जाएगा वो वर्ग का क्षेत्रफल जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि साधारण ब्याज की किसी वार्षिक दर से सोलह सौ का दो वर्ष तीन महीने का साधारण ब्याज जो है वो दो सौ बावन है, तो दर आपसे पूछी जा रही है। देखिए यहां पर अगर बात करें साथियों पी बराबर कितना है, यानी कि मूलधन कितना है सोलह सौ है। अगर बात करें साथियों और क्या दे, दर आपसे पूछी जा रही है। समय की अगर बात करें, समय दो वर्ष तीन महीने हैं, यानी कि तीन बटे बारह यहाँ पर आ जाएगा। इसको कट करें, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह आ जाएगा, यानी कि दो सही एक बटे चार आ जाएगा। इसको जब सही से करेंगे तो चार दूना आठ, आठ और एक नौ, नौ बटे चार आ जाएगा। यानी कि अगर बात करें साथियों वर्ष क्या होगी, वर्ष जो होगी ना वो नौ बटे चार वर्ष होगी। अब अगर बात करें साधारण ब्याज कितना है, साधारण ब्याज साथियों दो सौ बावन है। तो अब फॉर्मूला आपने देखा होगा साथियों, एस आई बराबर क्या होता है, पी आर टी बटे हंड्रेड होता है। एस आई की वैल्यू दे रखी है दो सौ बावन है, दो सौ बावन हमने यहाँ पर रख दी। पी की वैल्यू कितनी है साथियों, सोलह सौ है, सोलह सौ रख दी। और समय कितना है, टी क्या है साथियों, अगर आर करें, आर तो हमें ज्ञात ही करनी है, टी कितना है, टी साथियों नौ बटे चार है, तो नौ बटे हमने चार रख ली और गुणा में साथियों सौ भी तो आता है नीचे, तो इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, इस चार से साथियों ये सोलह कैंसिल होगा, चार आ जाएगा यहाँ पर। अगर बात करें साथियों ये नौ है ना, ठीक है, नौ चौका आपका छत्तीस होगा, तो कुल मिला के छत्तीस यहाँ पर आ जाएगा। यानी कि अगर बात करें आर आपका जो साथियों निकलेगा वो कितना, दो सौ बावन बटे छत्तीस निकलेगा। आप इसको एक बार साथियों आप लोग कैलकुलेट कर लीजिए। तो अगर दो से कट करें, दो एकम दो, आपका यहाँ पर दो दूना चार, दो दूना चार और आपका दो छंग बारह हो जाएगा यहाँ पर। आ यहाँ पर साथियों अट्ठारह आ जाएगा, यानी कि क्या आ गया एक सौ छब्बीस बटे अट्ठारह आ गया। इसको कट करोगे दो से तो नौ आ जाएगा, यहाँ पर साथियों तिरसठ आ जाएगा। नौ एकम नौ, नौ सत्ते आपका होता है तिरसठ, यानी कि आर आपकी जो साथियों निकल रही है वो सात प्रतिशत निकल रही है। और सात प्रतिशत कौन से ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी में है, और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है।
दो संख्याओं का मासा यानी कि महत्तम समापवर्तक और लासा यानी कि लघुत्तम समापवर्तक कितना है, यानी कि मासा जो है साथियों वो छियानवे है और अगर बात करें लासा कितना है साथियों बारह सौ छियानवे है, तो उनमें से एक संख्या अगर चवालीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आपसे एक आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मासा इतना है, लासा इतना है, एक संख्या इतनी है, तो दूसरी संख्या कितनी होगी, तो बहुत साथियों आसान सा एक फॉर्मूला होता है। एक फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूं, लासा हो जाएगा और गुणा करके साथियों क्या हो जाएगा, मासा हो जाएगा, ठीक है ना, बराबर, यानी कि लासा मासा की गुणा करना है। ये आपकी साथियों पहली संख्या हो जाएगी, ये आपकी पहली संख्या हो जाएगी, गुणा करके साथियों ये क्या हो जाएगी, ये आपकी दूसरी संख्या हो जाएगी, ठीक है ना। ये आपको ज्ञात करना है, दूसरी संख्या ज्ञात करना है। तो लासा साथियों कितना है, लासा आपका बारह सौ छियानवे, ठीक है। आ, मासा कितना है, मासा आपका छियानवे है, बराबर पहली संख्या कितनी साथियों, पहली संख्या एक सौ चवालीस है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करना है, एक्स मान लेते हैं हम। अगर बात करें ये 144 साथियों ये इसके नीचे आ जाएगा, यानी कि ये भाग में आ जाएगा, तो यहां से 144 कट हो जाएगा। अब इसको कैलकुलेट कर लो, दूसरी संख्या आपको मिल जाएगी। 12 से कर लो, 12 से साथियों 12 बार में जाएगा, बारह एकम बारह, जीरो लग जाएगा, बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे आपका छियानवे हो जाएगा। दो नंबर को एक साथ कट कर रहे हैं ना, तो जीरो इसलिए बढ़ेगा। चलिए बारह अट्ठे छियानवे, बारह नीमा आपके एक सौ आठ हो जाएगा, बारह नीमा एक सौ आठ यानी कि नौ, अब छियानवे की गुणा हमें सिर्फ नौ से कराना है, बस इतना काम करना है। नौ पंजे पैंतालीस, नौ छंग आपका चौवन हो जाएगा, नौ नीम इक्यासी और साथियों पाँच कितना हो जाएगा, छियासी हो जाएगा, यानी कि आठ सौ चौसठ क्या कहीं ऑप्शन में है, तो बिल्कुल है साथियों, आंसर आपका डी के साथ जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि दो प्राकृत संख्याएं हैं, तीन है और पांच के अनुपात में है, इनका गुणनफल साथियों इक्कीस सौ साठ है, इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी। देखिए ये जो संख्या है ना, ये तीन एक्स और तीन एक्स और साथियों पांच एक्स है। क्या है, तीन एक्स और साथियों क्या है, पांच एक्स है। और कहा जा रहा है कि इन दोनों संख्याओं का अगर गुणनफल करा दें तो क्या आएगा, इक्कीस सौ साठ आएगा। तो इस इसी काम को सबसे पहले करा लो, तीन एक्स गुणा पांच एक्स, इन दोनों का जब हमने गुणनफल कराया तो इक्कीस सौ साठ हमारे पास आ गया। अच्छा बात करें तीन पंजे कितना होता है, तीन पंजे पंद्रह होता है और एक्स एक्स की गुणा कराएंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, बराबर क्या है साथियों इक्कीस सौ साठ है। अगर बात करें एक्स स्क्वायर तो ऐसा ही रहेगा, लेकिन इक्कीस सौ साठ के बटे में आ जाएगा ये पंद्रह। तो अब इसकी साथियों क्या करा लो, वो करा लो, ठीक है ना। देख लेते हैं साथियों, तीन पंजे आपका पंद्रह हो जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूना छः जीरो आ जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच हो जाएगा आपका साथियों, पाँच चौक आपका बीस हो जाएगा, पाँच चौक आपका बीस हो जाएगा, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर अगर एक सौ चालीस है तो कहा जा सकता है साथियों कि एक्स बराबर क्या होगा, एक्स बराबर साथियों बारह होगा। क्यों? क्योंकि बारह गुणा बारह ही तो होता है साथियों एक सौ चवालीस, तो एक्स बराबर साथियों बारह हो जाएगा। यहां पर था साथियों तीन एक्स और पांच एक्स यहां पर था, इनमें से बड़ी संख्या कौन कौन सी है, तो बड़ी संख्या तो ये है। तो अगर x की वैल्यू साथियों बारह है तो पांच एक्स की वैल्यू कितनी होगी, बारह इंटू पाँच होगी। तो बारह पंजे कितने हो जाएंगे साथियों, साठ हो जाएंगे। अगर छोटी वाली संख्या पूछता ना तो बारह तीन आपका छत्तीस कह देते आप। तो कुल मिला के आंसर इस क्वेश्चन का जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत कितना है, सत्ताईस है। इनमें से दूसरी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? बहुत आसान सा प्रश्न। देखिए अगर बात करें, मान लीजिए पहली एक सम संख्या x है तो दूसरी सम संख्या क्या होगी, x प्लस टू होगी, और तीसरी सम संख्या क्या होगी, x प्लस फोर होगी, और चौथी सम संख्या क्या होगी, x प्लस छः होगी। ठीक है ना, इतनी बात आपको साथियों उम्मीद करता हूं समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो पहली बात तो आपको ध्यान रखना है, औसत ज्ञात करने को कहा है ना, टोटल संख्याएं कितनी है, चार टोटल संख्याएं हैं और इनको प्लस हमें करना होगा, तो इसलिए हमने इस सब के बीच में साथियों क्या जोड़ दिया, प्लस जोड़ दिया। इनका साथियों आपसे क्या पूछा जा रहा है, अच्छा औसत यहां पर आपको दे रखा है कि औसत इनका सत्ताईस है। तो कहा जा सकता है साथियों जब इनका औसत सत्ताईस है तो इनका साथियों योगफल कितना है, योगफल ऐसे ज्ञात हो जाएगा सत्ताईस इंटू चार, तो सात चौक आपका अट्ठाईस हो जाएगा, चार दूना आठ और आपका साथियों दस हो जाएगा। यानी कि इनका अगर योगफल करते हैं तो एक सौ आठ आता है। अब इनका योगफल एक बार जरा कर लो, कितने एक्स हैं काउंट कर लो, एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स, चार एक्स, यानी कि चार एक्स प्लस कितनी संख्या है दो, दो चार आपका छः, छः और छः बारह, यानी कि बारह बराबर साथियों एक सौ आठ हो जाएगा। तो इसको साथियों कैलकुलेट कर लो। अगर बात करें कैसे आएगा, चार एक्स ये हो जाएगा बराबर एक सौ आठ आएगा, बराबर की इधर है माइनस का है, सॉरी प्लस का है, उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा। तो अगर बात करें एक्स बराबर चार एक्स बराबर साथियों क्या आ जाएगा, बारह इसमें से जब घटेगा ना तो छियानवे यहाँ पर आ जाएगा। अब अगर बात करें x बराबर क्या आ जाएगा, छियानवे बटे चार आ जाएगा, चार एकम चार, चार दूना आपका आठ हो जाएगा, चार चौक सोलह हो जाएगा। यानी कि x का जो मान आया है साथियों वो कितना आया है, x का मान साथियों चौबीस आया है। ठीक है ना। तो x का यानी कि ये आपकी पहली संख्या जो सम संख्या है ना वो चौबीस हो जाएगी। दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, जब x चौबीस है भैया तो दो जुड़ जाएगा छब्बीस हो जाएगी। तीसरी संख्या कितनी हो जाएगी साथियों, अट्ठाईस हो जाएगी, और चौथी संख्या साथियों कितनी हो जाएगी, तीस हो जाएगी। तो इसमें हमसे पूछा है इनमें से दूसरी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। दूसरी सबसे बड़ी संख्या के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, तो पहली सबसे बड़ी संख्या तो तीस है और दूसरी सबसे बड़ी संख्या अट्ठाईस है, तो आंसर आपका जाएगा अट्ठाईस के साथ, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। चलिए यहां पर साथियों अगर बात करते हैं बारह कैलकुलेटर और नौ कैंचियों का मूल्य कितना है, तीन सौ उनतालीस है, तो चार कैलकुलेटर और तीन कैंचियों का मूल्य क्या होगा। साथियों अगर ये आपको पूरा मॉक टेस्ट फुल पचहत्तर प्रश्नों का मॉक टेस्ट कैसा लग रहा है एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बताएंगे साथियों। और अगर आपको साथियों ऐसे ही डेली एक क्लास चाहिए 75 प्रश्नों की पूर्ण फुल मॉक टेस्ट की, तो आप सभी लोग एक बार कमेंट में ये बात मुझे बता देंगे कि भैया फुल मॉक टेस्ट की रो, रोजाना आपको एक क्लास चाहिए, तो मैं आपके लिए फुल मॉक टेस्ट की साथियों क्लास बना दूंगा। और मैं कह सकता हूं साथियों बहुत दिन तक नहीं, अगर आपने ये 15 से 20 दिन तक साथियों ये फुल मॉक टेस्ट की डेली क्लास देख ली तो ये समझ लीजिए 85% आप बहुत आराम से साथियों कर डालोगे। 85% की अगर बात करें, जितना भी 75 का 85% होता है और सिलेक्शन साथियों 80% पे बहुत आराम से हो जाता है, लेकिन आप तो 85 कर डालोगे। तो 15 से 20 दिन साथियों क्लास देख लो, बहुत साथियों आप चारों सब्जेक्ट में, ठीक है, साइंस में भी अगर बात करें, करंट अफेयर में भी अगर बात करें, Math में और रीजनिंग में, इन चारों भी अगर बात करें तो बहुत बढ़िया आपका स्कोर आने लगेगा, यानी कि कोई आपको हरा नहीं सकता साथियों आपकी परीक्षा में। इतना मैं आपको तैयार कर दूंगा, इतना एक्सपर्ट मैं आपको बना दूंगा। चलिए अब बात करते हैं साथियों 12 के, देखिए कैलकुलेटर है और कैंची है। मान लेते हैं साथियों, अगर हम बात करें साथियों कैलकुलेटर को हम क्या मान लेते हैं, कैलकुलेटर को हम एक्स मान लेते हैं और कैंचियों को साथियों हम क्या मान लेते हैं, कैंचियों को हम साथियों वाई मान लेते हैं। तो यहाँ पर 12 कैलकुलेटर कहा गया है, यानी कि साथियों 12 एक्स की बात की गई है। यहाँ पर 9 कैंचियों की बात की गई है, यानी कि यहाँ पर 9 वाई की बात की गई है। इन सभी का मूल्य कितना है साथियों, इन सभी का मूल्य तीन सौ उनतालीस रुपए है, ठीक है ना, तीन सौ उनतालीस रुपए है। उसके बाद साथियों अगर बात करें बारह बारह है, नौ है, मतलब हम अगर बात करें कॉमन, यहाँ पर अगर बात करें तो तीन बहुत आराम से साथियों कॉमन मिल जाएगा, ठीक है ना। तो तीन साथियों यहाँ पर अगर बात करें, तीन यहाँ पर आराम से कॉमन मिल जाएगा। तो अंदर क्या बचेगा, बारह कितनी बार में आता है, तीन चौक बारह में आता है, तो चार एक्स यहाँ पर बचेगा। यहाँ पर अगर बात करें तीन तीन नौ तो तीन वाई आ जाएगा बराबर। यहाँ पर बात करें तो तीन सौ उनतालीस जैसा वैसा आ जाएगा। अब अगर बात करें चार एक्स प्लस तीन वाई यहाँ पर हमने लिख लिया बराबर तीन सौ उनतालीस साथियों जो है ये तीन जो है ना इसके भाग में आ जाएगा और इसकी भाग कर डालेगा, यानी कि तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ। यानी कि अगर बात करें साथियों चार एक्स प्लस तीन वाई बराबर एक सौ तेरह साथियों यहां पर आ जाता है, ठीक है ना, एक सौ तेरह यहां पर आ जाता है। अच्छा एक्स क्या था, एक्स तो आपका कैलकुलेटर्स था, चार कैलकुलेटर हो गए, और ये वाई क्या था, वाई कैंची थी, यानी कि तीन कैंचियां हो गई। अच्छा प्रश्न पूछा क्या जाए कि चार कैलकुलेटर और तीन कैंचियों का मूल्य कितना होगा। अरे भैया ये चार कैलकुलेटर ही तो लिखे हैं और तीन कैंचियां ही तो लिखी हैं, यानी कि चार कैलकुलेटर और तीन कैंचियों का मूल्य कितना है, एक सौ तेरह रुपए ही तो है। तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, एक सौ तेरह रुपए भी होगा, एक सौ तेरह रुपए ही होगा। यानी कि जो पूछा था वो हमने साथियों निकाल दिया, आंसर आपका डी के साथ जाएगा। और ऐसा क्वेश्चन साथियों आपसे मुझे ऐसा लगता है कि जरूर पूछा जाएगा। चलिए, और पूछा भी जाना चाहिए। चलिए।
सुभाष और नरेश दो लड़के हैं। सुभाष और नरेश किसी कार्य को 10 दिन में करता है। अच्छा भैया, सुभाष ये हो गया और नरेश ये हो गया, दोनों मिलकर जब काम करते हैं तो 10 दिन में निपटारा कर देते हैं किसी काम का। यदि सुभाष अकेला उस काम को 16 दिन में कर सकता है, यानी कि सुभाष अगर उस काम को अकेला करता है तो उसको 16 दिन का समय लगता है, तो नरेश अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा? नरेश अकेला अगर करे तो उस काम को कितने दिन में करेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए एक ऐसा नंबर ले लेंगे जो कि 10 के पहाड़े में भी आता है और 16 के पहाड़े में भी आता है, तो 80 एक ऐसा नंबर है जो 10 के पहाड़े में भी आता है और 16 के पहाड़े में भी आता है। अच्छा, 10 के पहाड़े में कितनी बार में आता है? 8 बार में आता है, 10 धाम 80, 10 अट्ठे 80 सॉरी, तो यहाँ पर उतने टाइम से लिख लोगे 8, 16 पंजे 80 होता है तो 5 लिख लोगे। यानी कि अगर बात करते हैं साथियों, जब एस 5 है, ठीक है ना, जब एस 5 है तो यहाँ पर 5 आ जाएगा और जाहिर सी बात है ये कितना होगा, ये 3 होगा, ठीक है। अरे भैया एस और एन की वैल्यू 8 है ना, तो एस यहाँ पर 5 दे रखा है तो एस जब 5 हो जाएगा तो एन 3 हो जाएगा। अब अगर बात करें ये नंबर क्या होता है, ये नंबर होता है साथियों टोटल काम, यानी कि टोटल काम कितना है, 80 टोटल काम है, और ये एस 5 का निकला है, यानी कि एस एक दिन में 5 काम करता है और एस और एन दोनों मिलकर साथियों आठ दिन 8 काम करते हैं एक दिन में। यानी कि मैंने अभी आपको बताया एस 5 काम अगर करता है, एस डेली अगर 5 काम करता है तो एन डेली कितना काम करता है, 3 काम करता है। टोटल काम 80 है, एस एक दिन में 3 काम करता है तो 80 की 3 से भाग दे दो, पता चल जाएगा कि एस को सॉरी एन को काम करने में कितना समय लगता है। तो 3 एकम 3, 3 दूना 6 हो जाएगा, यहाँ पर साथियों 2 आ जाएगा, उसके बाद 3 छंग आपका 18 हो जाएगा, 2 बचेगा, पॉइंट लगेगा, 0 बढ़ेगा, 3 छंग आपका 18 हो जाएगा। यानी कि अगर बात करें 26 टाइप का कुछ आंसर आ रहा है, लेकिन यहाँ पर उस टाइप से पॉइंट में नहीं दे रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे भी हम लोग कर लेंगे। यहाँ पर क्या आया था, 80/3 आया था, तो 3 तो साथियों नीचे आ जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, 26 आ जाएगा और यहाँ पर साथियों क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा। तो अगर साथियों बात करते हैं 26, ठीक है, तीन एकम तीन, तीन दूना छः आ जाएगा, यानी कि छब्बीस सही दो बटे एक आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा कि छब्बीस सही दो बटे एक साथियों आंसर, आंसर के रूप में साथियों लिखा हुआ है छब्बीस बटे, ऐसा तो साथियों नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे साथियों, एक बार नीचे भी देख लेंगे, नीचे जाएंगे तो ये साथियों कट हो जाएगा। इतना आपको ध्यान रखना है साथियों, क्या आया था कि अस्सी बटे तीन आया था, ठीक है, नीचे भी साथियों नहीं है तो अस्सी बटे तीन की अगर बात करें, अस्सी बटे तीन की अगर बात करें, इसको हम कैसे साथियों लिखें कि शायद कोई मिस्टेक हो गई होगी। तीन कम तीन की अगर बात करें तो नीचे तीन आ जाएगा, आठ है तो तीन दूना आपका कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, इसमें साथियों दो बचेगा, बीस हो जाएगा, तीन छंग आपका अट्ठारह हो जाएगा, बीस है कितना बचा, दो बचा साथियों, यानी कि छब्बीस सही दो बटे तीन कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए वाले में। वो उस टाइम साथियों थोड़ी सी कैलकुलेशन में मिस्टेक हो गई थी अस्सी बटे तीन को कैलकुलेट करने में। तो उम्मीद करता हूं साथियों ये प्रश्न आपकी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन, यहां पर अगर बात करते हैं चावल का मूल्य साथियों छत्तीस रुपए था, अब ये छत्तीस रुपए से बढ़कर चालीस रुपया हो गया, तो चावल के मूल्य में कितने की वृद्धि हुई? तो मैं कह सकता हूं सिंपल सी बात है, चावल के मूल्य में साथियों चार रुपए की वृद्धि हुई। लेकिन यहां पर रुपए नहीं पूछा जा रहा है कितने रुपए की वृद्धि हुई, यहां पर पूछा जा रहा है कि कितने, ठीक है, कितना उसको प्रतिशत वृद्धि। वैसे अगर बात करें यानी कि चार रुपए को आपको प्रतिशत में बदलना है, तो जब भी प्रतिशत में बदलना हो किसी भी नंबर को तो वो नंबर लिखो, गुणा में सौ लगाओ, नीचे एक तरीके से क्रय मूल्य आएगा, यानी कि जो शुरू वाला मूल्य होगा। शुरू वाला मूल्य कितना है साथियों, छत्तीस है, तो यहाँ पर छत्तीस आ जाएगा। चार एकम चार, चार नहीं आपका छत्तीस हो जाएगा, यानी कि सौ बटे नौ साथियों की अगर बात करें कैसे ये बनाएंगे, तो नीचे नौ है तो नीचे नौ ही आएगा, दस है ना तो नौ एकम नौ आ जाएगा, एक बचेगा दस हो जाएगा, फिर से नौ एकम नौ हो जाएगा, ठीक है, फिर एक बचेगा वो यहाँ पर आ जाएगा साथियों, यानी कि ग्यारह सही एक बटे नौ कौन से ऑप्शन में लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए चालीस का यहाँ पर एक्स है साथियों, क्या है यहाँ पर एक्स है, तो चालीस का एक्स प्रतिशत दस है, तो ये प्रश्न मैं आपको करा चुका हूं, शायद दोबारा से रिपीट हो गया। तो चालीस का एक्स प्रतिशत इस प्रकार से लिखेंगे, बराबर कितना है दस है, तो एक्स का मान साथियों क्या होगा, एक्स बराबर क्या होगा, दस गुणा सौ बटे चालीस हो जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल होगा, चार से सौ कैंसिल होगा साथियों, तो पच्चीस आ जाएगा, और पच्चीस कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी वाले में, तो यही आपका राइट आंसर होगा। ये क्वेश्चन मैं आपको साथियों करवा चुका था। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। यहां पर अगर बात करें दो घनों का आयतन सत्ताईस और चौसठ है, एक घन का आयतन सत्ताईस है, दूसरे घन का आयतन चौसठ है, तो इनकी भुजाओं का अनुपात क्या होगा। देखिए घन का आयतन क्या होता है, ए क्यूब, ए क्यूब अगर कितना है साथियों सत्ताईस दे रखा है ना, और दूसरा भी है, दूसरा ए क्यूब कितना है, दूसरा घन का आयतन कितना है चौसठ है। तो अगर बात करें इनका भुजा क्या होगी, भुजा तो ये होगी साथियों। तो जब ए क्यूब सत्ताईस है तो जाहिर सी बात है ए बराबर तीन होगा, क्यों, क्योंकि तीन का ही तो क्यूब सत्ताईस होता है, और दूसरा ए कितना हो जाएगा, दूसरा ए चार हो जाएगा, क्योंकि चार का क्यूब भी तो चौसठ होता है। तो तीन अनुपात चार साथियों आपका आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि सात अनुपात ग्यारह के प्रत्येक पद में कौन सी न्यूनतम संख्या जोड़ दी जाए कि अनुपात तीन अनुपात चार हो जाए। यानी कि जो सात अनुपात साथियों ग्यारह यहां पर लिखा हुआ है, इसमें कौन सी संख्या जोड़ दें, अगर आठ जोड़ दें तो ये साथियों कितनी बन जाए, मतलब अगर सात में आठ जोड़ दिया जाए पहला वाला ऑप्शन तो ये तीन बन जाए, अगर सात बटे आठ में चार चार जोड़ दिया जाए तो ये साथियों तीन बटे चार बन जाए, कैसे क्या हो जाए, तो यहां पर हम लोग देख लेते हैं साथियों। अगर बात करें साथियों, देखिए यहां पर अगर बात करें सपोज that सबसे पहला वाला ऑप्शन ले लेते हैं, मान लीजिए इसमें हमने आठ जोड़ दिया, सात बटे ग्यारह में आठ जोड़ने को बोला ना, तो क्या ये तीन बटे चार बन रहा है, ये हम लोग देख लेते हैं। सात आठ कितना होता है साथियों, सात आठ आपका पंद्रह होता है, और ये आपका कितना होता है उन्नीस होता है। क्या इसको कट करोगे तो तीन बटे चार ऑप्शन आएगा, नहीं आएगा। अब हम साथियों ऑप्शन नंबर बी वाला ले लेते हैं। क्या लेते हैं साथियों, सात बटे ग्यारह में कितना जोड़ना था हमें, चार जोड़ना था, आठ जोड़ के देखा था नहीं आया, अब चार जोड़कर साथियों देख लेते हैं। तो देख लेते हैं साथियों तीन बटे चार आना चाहिए, सात चार आपका ग्यारह हो जाएगा साथियों, और ये ग्यारह चार आपका कितना हो जाएगा, ठीक है, ग्यारह चार आपका साथियों कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। यहाँ पर साथियों आ रहा है, ऐसा भी बिल्कुल नहीं आ रहा है, तीन बटे चार भी नहीं आ रहा है, तो कैसे क्या यहाँ पर साथियों आएगा। एक बार सी को साथियों ट्राई करके देखते हैं, यहाँ पर सी को देखते हैं, सी को देखते हैं, सात बटे साथियों ग्यारह लिखा और छः लगाएंगे, छः लगाएंगे साथियों क्या तीन बटे चार बनेगा, तो छः और सात आपका कितना होता है साथियों, छः सात आपका तेरह होता है। तो ऐसे ये भी नहीं बन पाया क्योंकि ये तो साथियों कट ही नहीं पाएगा। अब डी वाला बचा, इसको देख लेते हैं साथियों, सात बटे ग्यारह यहाँ पर, अब ये तो हो ही जाना चाहिए, तो सात प्लस पाँच हो जाएगा, ग्यारह प्लस पाँच हो जाएगा और तीन बटे चार हो जाएगा। सात और पाँच होता है साथियों बारह, और ग्यारह और साथियों पाँच होता है सोलह। अगर इनको कट करें तो दो छंग आपके बारह और दो छ दो अट्ठे आपके सोलह हो जाएगा, दो तीन आपके छः और दो चौक आपके कितने हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो तीन बटे चार साथियों हमें मिल गया और यही हमें ढूंढना था। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। इसको कराने का साथियों एक और तरीका है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सात बटे ग्यारह लिखा, पूछा इसमें ऐसा क्या जोड़ें, तो इसमें एक्स जोड़ दिया। इसमें एक्स जोड़ने पर साथियों क्या आ जाए, तीन बटे चार का बन जाए। अब चार की गुणा सात से कराओ तो चार सत्ते अट्ठाईस हो जाएगा, प्लस चार एक्स कराओ, उसके बाद चार की एक्स से गुणा कराओ, फिर तीन की ग्यारह से कराओ तैंतीस आ जाएगा, फिर साथियों तीन की एक्स से कराओ तीन एक्स आ जाएगा। फिर इसको साथियों कैलकुलेट कर दो, तब भी एक्स का मान जो आएगा ना साथियों वो कितना आएगा, वो आपका पाँच ही आएगा। एक बार देख लेते हैं साथियों, देखिए चार एक्स लिख लिया, ये तीन एक्स बराबर के उधर है, इधर आएगा साथियों तो तीन एक्स माइनस का हो जाएगा, बराबर अगर बात करें तैंतीस है और माइनस अट्ठाईस हो जाएगा, इधर माइनस आ जाएगा। एक्स बराबर कितना आएगा, पाँच आएगा। तो कुल मिला के जैसा भी मेथड आपको जो भी पसंद है वो आप साथियों अपना सकते हो। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात जो है ना साथियों वो दस अनुपात ग्यारह है तो लाभ बताइए। क्रय मूल्य साथियों क्या होता है, जिस मूल्य पर हमने कोई वस्तु खरीदी है, यानी कि खरीदने वाला जो मूल्य होता है ना उसको ही क्रय मूल्य कहते हैं, और वो दुकानदार ने जिस मूल्य पर जो वस्तु बेची है वो विक्रय मूल्य कहलाया जाता है, यानी कि कॉस्ट प्राइस कहा जाता है क्रय मूल्य को और सेलिंग प्राइस कहा जाता है विक्रय मूल्य को। अब कहा गया है कि मान लीजिए कोई जो हमने क्रय मूल्य जो है ना वो दस है और विक्रय मूल्य क्या है ग्यारह, यानी कि कोई वस्तु अगर दस में हमने खरीदी और ग्यारह में बेच दी तो जाहिर सी बात है एक रुपए का हमें लाभ हुआ, लेकिन लाभ को प्रतिशत में बदलना है तो लाभ लिखो बराबर में सौ लिखो, नीचे क्रय मूल्य आता है। क्रय मूल्य साथियों कितना है, दस है, तो इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, दस एकम दस हो जाएगा, यानी कि दस प्रतिशत का क्या होता है साथियों, प्रॉफिट होता है। तो आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन है कि यदि P की आय Q की आय से 20 प्रतिशत अधिक हो तो Q की आय P की आय से कितने प्रतिशत कम होगी। देखिए यहां पर सिर्फ इस नंबर का खेल है, सवाल सब कुछ सेम होगा। अब P और Q की जगह किसी के नाम दे दिए जाएंगे, मान लीजिए रमेश की आय मोहन की आय से इतने प्रतिशत अधिक है तो मोहन की आय रमेश की आय से कितने प्रतिशत कम होगी, सिर्फ इसका खेल है साथियों। तो ऐसे प्रश्न को करने के लिए आप क्या करेंगे, 20% अधिक बोल रहा है ना तो 20 लिखो, गुणा में 100 आ जाएगा, और 20% अधिक बोल रहा है तो 100 प्लस 20 आ जाएगा, यानी कि 120 आ जाएगा। अगर बाई चांस साथियों यहां पर यह आ जाता क्या कि 20% कम हो जाती है, तो अगर कम आता ना तो 100 माइनस बीस आ जाता, यानी कि तो 80 आ जाता। लेकिन अभी ये आया है तो इसको कैलकुलेट करेंगे, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो एकम दो, दो छंग आपका बारह हो जाएगा। इसको दो से कट करेंगे पचास बटे साथियों तीन आ जाएगा, और जब इसको कट करेंगे तीन एकम तीन आपका हो जाएगा, बीस हो जाएगा उधर, ठीक है, तीन छंग आपका अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट लगाएंगे जीरो बढ़ाएं, तीन छंग अट्ठारह, यानी कि सोलह पॉइंट छः आपका आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। साथियों क्लास के बारे में एक बार कमेंट आप लोग जरूर करेंगे और बताएंगे कि क्लास आपको साथियों कैसी लग रही है, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को तो सभी लोग साथियों सब्सक्राइब कर ही लेंगे। देखिए एक आयताकार टैंक है, आयत क्या होती है साथियों, एक आयत इस टाइप की होती है। आयताकार टैंक ही, इसकी लंबाई कितनी है, इसकी लंबाई आठ मीटर है, इसकी चौड़ाई कितनी है सात मीटर है, और ऊंचाई कितनी है पांच मीटर है। तो टैंक का आयतन साथियों क्या होगा, देखिए आयतन निकालने के लिए लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई होती है, तो इसका मतलब साथियों आठ सात पांच की गुणा हो जाएगी। तो इनकी साथियों कैलकुलेट करें, सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा, छप्पन पंजे साथियों कितना होता है देख लेते हैं, छह पंजे तीस हो जाएगा और पांच पंजे पच्चीस यानी कि अस्सी अट्ठाईस आ जाएगा। तो दो सौ अस्सी घन मीटर साथियों ये क्या होगा, ये टैंक का आयतन होगा। आंसर आपका जाएगा सी के साथ। चलिए अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए कि राइट आंसर यहां पर क्या होगा। चौदह प्रतिशत क्या लिखा है साथियों, चौदह प्रतिशत वार्षिक दर से किसी निश्चित राशि का तीन वर्ष का साधारण ब्याज दो सौ पैंतीस पॉइंट बीस हो जाता है, तो मूलधन आपसे पूछा जा रहा है। तो एसआई पता, एसआई बराबर आपको मालूम होना चाहिए पीआरटी बटे हंड्रेड होता है। एसआई यहां पर दे रखा है, यानी कि साधारण ब्याज यहां पर दे रखा है दो सौ पैंतीस पॉइंट दो जीरो है। पी की वैल्यू क्या है, पी की वैल्यू ही तो पूछी जा रही है, यानी कि मूलधन ही तो पूछा जा रहा है। आर क्या है, आर चौदह प्रतिशत है और समय कितना है तीन वर्ष का है। नीचे आपका क्या आ जाएगा, दो जीरो आ जाएंगे। तो अगर बात करते हैं साथियों यहां पर, अब आप लोग देख सकते हैं, देखिए यहां पर अगर बात करें दो सौ पैंतीस पॉइंट दो जीरो, अब इसकी गुणा इससे हो जाएगी तो यहां पर साथियों क्या आ जाएगा, यहां पर सौ आ जाएगा। अब अगर इस पॉइंट को हटाएंगे तो नीचे क्या बढ़ाएंगे, एक लगा के दो जीरो बढ़ाएंगे। अगर तीन नंबर के बाद पॉइंट होता तो पॉइंट हटाते, एक बढ़ा के तीन जीरो बढ़ाते। अब आप देखिए इस सौ से ये दो, दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि अब आपके पास साथियों क्या बचेगा, दो हजार सॉरी तेईस हजार पाँच सौ बीस बचेगा, तो तेईस हजार पाँच सौ बीस हमने यहाँ पर लिख लिया। अब अगर बात करें इधर साथियों क्या था, इधर पी के गुणे में था चौदह था और तीन था, तो इस चौदह और तीन की भाग किससे हो जाएगी, इससे हो जाएगी, इनके चौदह गुणा तीन साथियों यहाँ पर आ जाएगा। अब इसको कैलकुलेट कर लो, तीन एकम तीन हो जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, दो बचेगा पच्चीस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अट्ठे आपका चौबीस हो जाएगा, बारह हो जाएगा, तीन चौक आपका बारह हो जाएगा, ठीक है ना। अब अगर दो से कट कर दो सत्ते आपका चौदह होता है, दो तीन आपका छः हो जाएगा, ठीक है ना, दो छंग आपका साथियों अट्ठारह हो जाएगा और यहाँ पर ये आ जाएगा। सात से कट करें, सात एकम सात, सात पंजे आपका पैंतीस हो जाएगा, सात पंजे पैंतीस हो जाएगा साथियों, एक इसमें लगेगा। अगर बात करें सात एकम सात हो जाएगा तब भी, लेकिन पाँच करके इस टाइप का कुछ आंसर आ नहीं रहा है, तो कुछ साथियों मिस्टेक तो नहीं हो गई यहाँ पर हमको करने में, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करने में साथियों मिस्टेक तो नहीं हो गई। देख लेते हैं एक बार हम लोग कि इतना तो साथियों आ गया था क्या कि चौदह गुणा तीन, चौदह गुणा तीन, चौदह क्या था, चौदह आपका एक प्रतिशत था, तीन वर्ष का समय था और गुणा में पी था और बराबर साथियों क्या था दो सौ पैंतीस और ठीक है दो सौ पैंतीस था और साथियों यहाँ पर बीस था, ठीक है। इसको आपको सॉल्व करना था। तो अगर बात करें ये दो तेईस हजार पाँच सौ बीस की अगर बात करते हैं साथियों, इसके भाग में आ जाएगा चौदह गुणा तीन, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। एक बार हम ये लिख लेते हैं ना साथियों, क्या तेईस हजार पाँच सौ बीस और नीचे चौदह गुणा तीन, तेईस हजार पाँच सौ बीस, तेईस हजार पाँच सौ बीस और नीचे क्या साथियों, नीचे क्या था अगर बात करें तो ये चौदह था और तीन था, और ये किसके बराबर था, ये पी के बराबर था, यानी कि ये मूलधन के बराबर था। इसको कैलकुलेट कर लो, मूलधन आपका निकल आएगा। तीन कम तीन साथियों अगर बात करें तो तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, दो जाएगा पच्चीस, तीन अट्ठे आपका चौबीस हो जाएगा, तीन चौक बारह, जीरो हो जाएगा। अब अगर बात करें इसको कट करें, सात दूना आपका चौदह हो जाएगा, सात एकम सात हो जाएगा, सात एकम सात हो जाएगा, एक बचेगा सात दूना चौदह ये आ जाएगा। अगर इसको कट करते हैं साथियों, दो पंजे आपका दस हो जाएगा, दो छंग बारह, यानी कि पाँच सौ बीस, यानी कि मूलधन बराबर जो निकलता है साथियों वो कितना निकलता है, पाँच सौ बीस नहीं बल्कि पाँच सौ साठ निकलता है। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, यानी कि पाँच सौ साठ के साथ। पचहत्तरवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और ये आज की इस क्लास का साथियों अंतिम क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। यहां पर अगर बात करें, रूबल ने एक गाड़ी दो लाख पचास हजार रुपए में खरीदी, ये क्वेश्चन तो हम लोग कर चुके हैं शायद यहीं पर अभी, ठीक है ना। तो दो लाख पचास हजार रुपए में खरीदी तथा तीन लाख अड़तालीस हजार रुपए में बेच दी, तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ होता है। तो सिंपल सी बात है साथियों, क्या करा लो, तीन लाख अड़तालीस हजार में से साथियों दो लाख पचास हजार को माइनस करा लो, दो लाख पचास हजार माइनस करा लिए, कितना बचेगा साथियों ये हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर इतना बचा। अब इसको प्रतिशत में आपको बदलना है, क्या करेंगे साथियों, नीचे आपका क्रय मूल्य आ जाएगा, यानी कि दो लाख पचास हजार यहाँ पर आ जाएगा। अब इस तीन जीरो से ये तीन जीरो कट जाएंगे, इस एक जीरो से ये एक जीरो कट जाएगा, ऊपर साथियों क्या बचेगा नौ सौ अस्सी, नीचे क्या बचेगा साथियों पच्चीस, पांच पंजे आपका पच्चीस हो जाएगा, पांच एकम पांच हो जाएगा, चार बच जाएगा।
पांच नीम आपका पैंतालीस हो जाएगा, पाँच छंग आपका तीस हो जाएगा, यानी कि एक सौ छियानवे बटे क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। पाँच तीन आपका पंद्रह होता है, चार बचेगा, पाँच नीम आपका साथियों कितना हो जाएगा, यानी कि उनतालीस पॉइंट करके कुछ आंसर आएगा। देख लेते हैं उनतालीस पॉइंट कुछ करके, एक बचेगा साथियों, पॉइंट लगा जीरो, पाँच दूना आपका दस हो जाएगा, तो उनतालीस पॉइंट दो आपके इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। और जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये क्लास साथियों आपको कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग ज़रूर बताएंगे। और उसके अलावा साथियों चैनल पर अगर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सभी लोग अगर सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लेंगे। उसके अलावा साथियों एक व्हाट्सएप ग्रुप है आप सभी के लिए, एलपी वालों के लिए, तो उसको आप लोग ज्वाइन कर लेंगे। उसको ज्वाइन कर लेंगे, उसमें सारी अपडेट्स आपको दी जाती रहेंगी और टेक्नीशियन की जो वैकेंसी है उससे संबंधित भी जानकारी आपको दी जाती रहेगी। तो इस वीडियो को कम से कम अपने दो से तीन मित्रों को आप सभी लोग अवश्य शेयर करेंगे, किसी एक ग्रुप में आप लोग अवश्य शेयर करेंगे। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में साथियों, जय हिंद।